हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. Doubtnut पर आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप सभी बच्चे अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बढ़िया से अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। ओके, तो आ जाइए बच्चों, आ जाइए यार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस क्लास में, जहां पर हम बढ़िया से एक और चैप्टर का वन शॉट कंप्लीट करने वाले हैं। गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सभी बच्चे? सारे बच्चे फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लें, बढ़िया से इस क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आ जाओ जी, आ जाओ, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आ जाइए, आ जाइए। गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून। कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सब ठीक ठाक है एकदम। गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। हाँ जी बिल्कुल, दुनिया हिला देना बेटा इस बार। ओके, हाँ जी, गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। जागृति, सौरभ, रामू, जाकिर, आदित्य, शिवानी, राघवेंद्र, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। R S Shivani, Kuldeep ji, good afternoon बेटा, गुड आफ्टरनून। ओके, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस क्लास में। सीनू, अदाब, सिद्दीकी जी, अजय, नीरज, आप सभी बच्चे फटाफट से इस क्लास को ज्वाइन कर लें। जो बच्चे अभी इस क्लास को ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, फटाफट से उन बच्चों को आप लिंक सेंड कर दो क्लास का, फटाफट से क्लास शेयर कर दो बच्चों, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे इस क्लास को देख सके, क्योंकि आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसको पूरा कंप्लीट करेंगे, जिसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो एरीन। हेलो एल्केन और हेलो एरीन, आज हम इस चैप्टर का सफाया करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बहुत अच्छा चैप्टर है ये बच्चों। ओके, तो और यहां पर हम क्या पढ़ेंगे, line by line, NCERT line by line, जो एनसीईआरटी में एक एक लाइन दे रखी है बेटा, वो सारी चीजें मैं आपको यहां पे कवर करवाऊंगा, क्योंकि लास्ट टाइम पर अगर आपको रिवीजन करना है तो सबसे बढ़िया चीज है एनसीईआरटी से आप चीजों को रिवाइज करें, जिससे कि आपको क्या हो जाएगी, थ्योरी के बारे में अच्छे से नॉलेज हो जाएगी। एक बार अगर आपने थ्योरी ढंग से पढ़ ली तो फिर आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओके, तो फिर क्वेश्चन से क्वेश्चन से। गुड आफ्टरनून बच्चों, गुड आफ्टरनून, आप सभी का यार बहुत बहुत स्वागत है। और एक और खबर मैं लेकर आया हूं, ओके, एक और बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है बच्चों आप सभी के लिए कि आने वाले मंडे से हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सरप्राइज लेकर आ रहे हैं। ओके, तो उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा। तो अभी तो हम यहां पर स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन चैप्टर जिसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो एरीन। आ जाओ भाई, आ जाओ सभी बच्चे, फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लो। नाजिया जी गुड आफ्टरनून, शैली, सुनील, आ जाओ बच्चों, आ जाओ।
ओके, हाँ जी, तो करें स्टार्ट करें, सब बच्चे तैयार हैं? हाँ जी बिल्कुल बेटा, जब तक ये चैप्टर चलेगा ये क्लास चलेगी, जब तक ये चैप्टर चलेगा क्लास चलेगी। तो सब बच्चे आ जाओ फटाफट से, पानी की बोतल साथ में लेकर बैठ जाओ, अपने नोट्स निकाल लो ताकि आपको रिवीजन करने में आसानी हो। ओके, हाँ जी, मजा आ जाएगा बच्चों आप सभी को। तो तैयार हो सब बच्चे? ओके, तो एक बार मेरे को कमेंट बॉक्स में भाई तुम्हारी दिख जानी चाहिए कि हाँ सर हम बिल्कुल तैयार हैं। ओके, हाँ जी, गुड आफ्टरनून बच्चों, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Okay, गर्दा उड़ा देंगे, बिल्कुल बेटा गर्दा उड़ा देंगे। तो चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। यहां पर आज हम बात करने वाले हैं आपकी रसायन विज्ञान का जो दूसरा भाग है बेटा, उसमें ऑर्गेनिक Chemistry का पहला चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो एरीन। ओके जी, तो सब बच्चे अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि अब हम निकलने वाले हैं बहुत ही शानदार सफर की ओर, जिसका नाम है हेलो एल्केन और हेलो एरीन। तो चलिए चलिए स्टार्ट करें। यहां पर सबसे पहले अगर हम बात करें बेसिक परिचय, बेसिक परिचय के बारे में बात करें तो हेलो एल्केन क्या होते हैं और हेलो एरीन क्या होती है, इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा। जैसे कि अगर हम बात करें बच्चों, अगर आपसे कहा जाए हेलो एल्केन के बारे में, हेलो एल्केन के बारे में, तो हेलो एल्केन बनते कैसे हैं? हेलो एल्केन बनते हैं किसी भी एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन में से हाइड्रोजन हटा के हेलोजन लगा दो। कोई भी एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन, कोई भी एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन हो, उसमें से हाइड्रोजन हटा के हेलोजन जोड़ने पर आपके हेलो एल्केन बनते हैं। जैसे कि मैंने क्या लिया, जैसे कि मैंने उदाहरण लिया बेटा एक एल्केन का। एल्केन क्या होता है? एल्केन होता है सर आर एच, जनरल भाषा में। अगर इस एल्केन का अगर मैं एक हाइड्रोजन हटा दूं और एक हेलोजन जोड़ दूं तो यहां पर क्या बन जाएगा? Are x. इसी आर एक्स को क्या बोला जाता है? हेलो एल्केन बोला जाता है, हेलो एल्केन बोला जाता है। और उसी तरफ दूसरी तरफ अगर हम बात करें हेलो एरीन क्या है, हेलो एरीन क्या है? हेलो एरीन कब बनती है? जब किसी भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, कोई भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन हो, जैसे कि बेंजीन हुआ या इसके अलावा बहुत सारे होते हैं, उनमें से हाइड्रोजन हटाओ हेलोजन लगाओ। जैसे कि अगर मैं बात करूं बेटा जी, यहां पर ये बेंजीन है, बेंजीन का सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, हर एक कार्बन से एक एक हाइड्रोजन लगा हुआ है। अगर हम क्या करें, इसका एक हाइड्रोजन हटा दें, हेलोजन लगा दें, कहीं पर भी लगाओ आप, हर एक कार्बन पर एक एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, कोई भी एक हाइड्रोजन हटाओ हेलोजन लगाओ, तो यहां पर क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा आपका हेलो बेंजीन या हेलो एरीन।
ठीक है, जिसका नाम हेलोबेंजीन है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है, अच्छे से आप कर सकते हो। यह है बेटा हेलो एल्केन और यह है हेलो एरीन। अब दूसरी बात, इनके कुछ सामान्य नाम भी होते हैं। हेलो एल्केन को हम आर एक्स से प्रदर्शित करते हैं, जहां आर होता है आपका एल्किल समूह। तो इसको यार जनरल भाषा में अपन क्या बोल सकते हैं, इसको एल्किल हेलाइड भी बोल सकते हैं, एल्किल हेलाइड भी बोल सकते हैं। ओके, और हेलो एरिन को एरिल हेलाइड भी कहा जाता है, एरिल हेलाइड भी कहा जाता है। इनको ए आर एक्स से दर्शाते हैं और इनको आर एक्स से दर्शाते हैं। ये छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए, ये छोटी छोटी चीजें बच्चों आपको पता होनी चाहिए, ये छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। पक्की बात? ओके। अब बात आती है यार इनका वर्गीकरण करने की, कि इनको कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो आइए चलिए बात करें यहां पर इनका वर्गीकरण। आइए बात करें इनका वर्गीकरण। हेलोएल्केन और हेलोबेंजीन, इनको किस तरीके से वर्गीकृत कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हम हेलोजन परमाणुओं की संख्या के आधार पर, कि आपने कितने हेलोजन लगाए हाइड्रोजन हटा करके, उनकी संख्या के आधार पर। अगर आप एक हेलोजन जोड़ते हैं मोनो, मोनो हेलो एल्केन, दो हेलोजन जोड़ते हैं डाई हेलो एल्केन, तीन जोड़ते हैं ट्राई हेलो एल्केन, या उससे ज्यादा जोड़ते हैं तो पॉली हेलो एल्केन, इनको बोल सकते हैं। तो जैसे कि देखो ध्यान से, यहां पर लिखा हुआ है हेलोजन परमाणुओं की संख्या के आधार पर। अगर एक हेलोजन है तो मोनो हेलो एल्केन, जैसे कि ये एक्स, एक हेलोजन, हेलोजन कोई भी हो सकता है, ये ये हेलोजन आपका कोई भी हो सकता है, फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है बच्चों, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। अगर आप दो हेलोजन जोड़ोगे तो उसको बोलेंगे अपन डाई हेलो एल्केन, तीन जोड़ोगे तो उसको बोलेंगे आप ट्राई हेलो एल्केन। किसी भी कार्बन पर जोड़ सकते हो, एक कार्बन पर आप दो जोड़ो या एक ही कार्बन पर तीन जोड़ो या अगल बगल वाले जैसे भी आपको जोड़ने, ठीक है। है एक हेलोजन है तो मोनो हेलो एल्केन, दो है तो डाई हेलो एल्केन, तीन है तो ट्राई हेलो एल्केन। इसी तरीके से बेंजीन के ऊपर मोनो हेलो एरिन, दो हेलोजन है तो डाई हेलो एरिन, तीन है तो ट्राई हेलो एरिन। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल चीजें चल रही है बेटा। ओके, अब जरा देखो ध्यान से, यहां पर अगला, अगला है आपके पास संकरण के आधार पर। अगला है आपका संकरण के आधार पर कि हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ रहा है उसका संकरण क्या है, उसके आधार पर भी इसको हम वर्गीकृत कर सकते हैं। देखिए जिस कार्बन से आपका हेलोजन जुड़ा हुआ है, यदि यह कार्बन sp3 हो तो sp3 होता है एकल बंधित कार्बन, जिसके सारे के सारे बंध बच्चों कैसे हो, एकल बंध हो, तो यार उसको बोलते हैं हम जैसे कि एल्किल हैलाइड। एल्किल हैलाइड क्या होता है बेटा? एल्किल हैलाइड क्या होता है कि यार ये हेलोजन है, ऐसे कार्बन से जुड़ेगा जो तीनों के तीनों सिंगल बॉन्ड बनाएगा। ओके, जैसे कि देखो ध्यान से, यहां पर ये कार्बन, इसको देखो, यह हेलोजन इस कार्बन से जुड़ा हुआ है जो कि sp3 संकरित है। कैसे? क्योंकि तीनों के तीनों बंध इसके एकल है। यहां पर भी जरा देखो, यह हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है ये sp3 संकरित है। कैसे? क्योंकि इसके सारे के सारे बंध एकल बंध है, हाँ या ना? और यहां पर देखो, ये हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है यह भी कैसा है, sp3 संकरित है, हाँ या ना? तो ये तीनों के तीनों ही sp3 संकरित है, तीनों के तीनों ही एक तरह के एल्किल हैलाइड है। लेकिन हमें थोड़ा इसमें कुछ और भी देखना है। अगर यह कार्बन, अगर यह कार्बन एक बंध आगे कार्बन से बनाए, किसी भी कार्बन से, तो इसको बोलते हैं बेटा वन डिग्री एल्किल हैलाइड। यह है आपका टू डिग्री एल्किल हैलाइड, क्योंकि इसमें दो दो एल्किल समूह जुड़े हुए हैं। और अगर इस कार्बन की तीनों की तीनों संयोजकताएं कार्बन से पूरी हो जाए, इसको बोलते हैं three degree alkyl halide. One degree, two degree, three degree. जैसे कि मैं आपको उदाहरण देके बताता हूं, जैसे कि मैं आपको उदाहरण देके बताता हूं, अगर इस कार्बन की केवल एक संयोजकता मैं कार्बन से पूरी करूं, बाकी दो हाइड्रोजन से, तो यह हेलोजन ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो सीधे एक अन्य से जुड़ा हुआ है, तो ये एक वन डिग्री कार्बन हुआ, इसलिए इसको बोलते हैं one degree alkyl halide, one degree R X. Okay. और अगर हेलोजन किसी ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो सीधा दो अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ है, ओके, और एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो इसकी डिग्री क्या हो गई, टू डिग्री, तो इसको बोलेंगे हम एक तरह का टू डिग्री एल्किल हैलाइड, द्वितीयक एल्किल हैलाइड, यस और नो। और अगर हेलोजन किसी ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो सीधे तीन अन्य से जुड़ा हुआ है, तो इसकी डिग्री को देखो, ये थ्री डिग्री हो गया, तो इसको बोलते हैं हम थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड। उम्मीद है आपको ये रिवीजन समझ में आ रहा होगा। ओके जी, हाँ जी। अब जरा देखो ध्यान से, इसके अलावा एल्किल हैलाइड के अलावा दो यौगिक और होते हैं जिसमें हेलोजन sp3 carbon से जुड़ा होता है, एलिलिक हैलाइड और बेंजिलिक हैलाइड। एलिलिक हैलाइड क्या होता है? एलिल समूह। एलिल समूह क्या होता है बच्चों? CH2, CH, CH2।
ये होता है एलिल समूह। अरे प्रोपीन जानते हो प्रोपीन, उस प्रोपीन में से लास्ट वाले कार्बन से एक हाइड्रोजन हटा दो, ये बन जाएगा आपका प्रोपीन, ये आपका सॉरी ये बन जाएगा आपका एलिल समूह। इस एलिल समूह से आप हेलोजन जोड़ दो तो यह कार्बन कैसा है, sp3 है। कैसे पता? एकल बंधित कार्बन है, सारे के सारे बंध एकल बंध बना रहा है, तो एलिलिक हेलाइड भी एक sp3 halogen, sp3 carbon युक्त हेलोजन यौगिक है। देखो यहां पर यह है आपका एलिल समूह, यह है आपका एलिल समूह। जैसे कि अगर मैं उदाहरण के तौर पर लिखूं, यहां पर CH2 double bond CH CH2, यहां पर लिखा मैंने क्लोराइड, Cl लिखा, तो इसका सामान्य नाम हो जाएगा एलिल क्लोराइड। पक्की बात, एलिल क्लोराइड। क्या हो जाएगा इसका सामान्य नाम? एलिल क्लोराइड। यह सामान्य नाम है बेटा, क्योंकि यह एक समूह है जिसका नाम है एलिल समूह। ओके, एक और उदाहरण लिख लो। अगर मैं यहां पर क्या लगा दूं, Br लगा दूं बच्चों, तो यार इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, इसे हम बोलेंगे एलिल ब्रोमाइड, क्योंकि यह समूह तो एलिल है, इसका नाम बन जाएगा गुरुजी एलिल ब्रोमाइड। एक बात और मैं आपको बता दूं, यह सामान्य नामकरण है, आईयूपीएसी नामकरण नहीं है, वो हम आगे देखेंगे। ओके, ये हो गया। इसमें क्या होता है, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा होता है वो sp3 होता है, क्योंकि वो एकल बंधित है। बेंजिलिक, बेंजिलिक हेलाइड पता है क्या होता है? ये बेंजीन, जी गुरुजी, तो बेंजीन ये हुई, बेंजीन से जुड़ा हुआ कार्बन, ये कार्बन, इस पर हेलोजन जुड़ना चाहिए, ये स्थिति कहलाती है बेटा। ये वाला कार्बन होता है बेंजिलिक कार्बन। इस बेंजिलिक कार्बन से अगर कोई, अगर मैं हेलो, हेलाइड जोड़ दूं, अगर इससे कोई मैंने हेलाइड जोड़ दिया तो इसे बोलते हैं बेंजिलिक हेलाइड, क्योंकि बचे हुए दो बंद यहां पर हाइड्रोजन से पूरे होते हैं। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, सीधा का सीधा डायरेक्ट, यह बेंजीन यहां CH2X, तो इसका संकरण भी क्या है, sp3 है। चारों के चारों एकल बंद बना रहा है, चार सिग्मा बंद है। हाँ या ना, क्लियर हो गया क्या? अरे सारी बातें अच्छे से क्लियर कर सकते हो आप, बढ़िया से समझ सकते हो यार। ये बन गया आपका बेंजिलिक हेलाइड। इसमें इस कार्बन का संकरण क्या है, sp2। तो देखो ध्यान से, जैसे कि उदाहरण कहीं लिखा हुआ है बेंजीन, ऊपर लगा दिया CH2Cl, नाम बोलो इसका क्या नाम बनेगा बेटा, पता है तुम्हें? यहां पर लिखा हो CH2Br, इन दोनों के नाम बता सकते हो आप। जब बेंजीन के ऊपर CH2 लिखा हो तो बेंजिल, उससे जोड़ दिया Cl, benzyl chloride, क्या बन जाएगा, बेंजिल क्लोराइड। सामान्य नाम है ये बेंजिल क्लोराइड। इसको क्या बोलेंगे, बेंजिल ब्रोमाइड। ये बन जाएगा आपका रसगुल्लो बेंजिल ब्रोमाइड। अरे समझ में आया क्या? बहुत ही सिंपल है। अभी देखो ध्यान से, अगर यही मैंने यहां पे लगा दिया, जैसे कि बेंजीन है यहां लगा दिया मैंने, तो क्या दिक्कत है? हाँ जी, इसका नाम बोलो, क्या इसका नाम कुछ और होएगा? Sir ortho bro, ortho benzyl bromide ऐसा होगा क्या बेटा? इसका लास्ट वाले का नाम बताओ, इसका नाम क्या अलग होगा? सेम ही होगा भाई, दोनों सेम ही हैं, दोनों सेम ही हैं। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं अरे सर ये तो ऑर्थो स्थिति पे जुड़ा हुआ है। लल्ला, ऑर्थो स्थिति किसी समूह के सापेक्ष देखी जाती है, ऐसे खुले में नहीं देखी जाती। अगर जरा देखो ध्यान से, यहां पर यह बेंजीन के एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, यह भी बेंजीन के एक कार्बन से जुड़ा हुआ है, उसके अगल बगल वाली स्थितियां होती है ऑर्थो, इसके अगल बगल वाली ये स्थिति ऑर्थो, ये वाली ऑर्थो। अगर मैंने यहां पे जोड़ दिया कोई समूह तो ये दोनों वाली ऑर्थो है। आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, दोनों एक ही है, अभी दोनों एक ही है। ऑर्थो मेटा पैरा तब देखते हैं जब कोई समूह बेंजीन पे जुड़ा हुआ है, उसके सापेक्ष दूसरा समूह कहां जुड़ रहा है, अगल बगल में जुड़ रहा है तो ऑर्थो, आगे अगल बगल में जुड़ रहा है तो मेटा, सामने वाले पे जुड़ रहा है तो पैरा। क्लियर हो गया? तो इस बारे में ध्यान रखना। sp4 होता ही नहीं है बेटा, क्योंकि sp4 P कक्षक तीन ही प्रकार के होते हैं, चौथा आपके घर से लेकर आओगे। हाँ जी, तो ये हो गया। अगला sp2, अगर हेलोजन ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ हो जिसका संकरण sp2 हो तो उसमें दो कैटेगरी आती है, वाइनिलिक और एलिलिक। वाइनिलिक और एलिलिक। वाइनिल, वाइनिलिक हैलाइड क्या होता है? एथीन जानते हो? एथीन, हाँ गुरुजी, C H two C H two होती है। एथीन में से एक एच हटा दे, बन जाएगा वाइनिल समूह। इस वाइनिल समूह से अगर तू हेलोजन जोड़ दे कोई भी, तो वाइनिलिक हैलाइड। क्यों? क्योंकि इसका संकरण बेटा क्या है? sp2 है, ये द्विबंधित कार्बन है। देखो ध्यान से, इस कार्बन को अगर आप गौर करके देखोगे तो यार एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, तीन सिग्मा में संकरण क्या होता है? sp2। तो यह एक sp2 carbon है जिससे हेलाइड जुड़ा हुआ है। जैसे कि उदाहरण अगर मैं बात बताऊं आपको, C H two C H C L, तो ये वाइनिल समूह और ये क्लोरीन, तो इसका सामान्य नाम हो जाएगा vinyl chloride. Vinyl chloride. Br होता तो वाइनिल ब्रोमाइड, आयोडीन होता तो वाइनिल आयोडाइड, ऐसे नाम हो जाता है। समझ में आया? बहुत सरल चीजें हैं बेटा। एरिल हैलाइड, बेंजीन के ऊपर ही आप हेलोजन जोड़ दो, कोई भी एरोमेटिक यौगिक हो।
बेंजीन में तो सारे कार्बन डबल बॉन्डेड है, तो यार ये कार्बन भी कैसा है, sp2 संकरित है। यहां पर मैंने हाइड्रोजन हटा के हेलोजन लगा दिया, ये लो हेलो बेंजीन बन गया। जैसे कि अगर मैं बात करूं यहां पर, ये हो गया आपका क्लोरोबेंजीन, ये हो गया आपका ब्रोमोबेंजीन, ये हो गया आपका आयोडोबेंजीन, पक्की बात है, हाँ या ना। और अगर मैंने फ्लोरोबेन फ्लोरीन लगा दिया तो बन जाएगा फ्लोरोबेंजीन। अच्छे से सारी चीजें आप क्लियर कर सकते हो, बहुत ही सरल है, बहुत ही सिंपल है। ये चैप्टर कौन सा है, हेलो एल्केन का वन शॉट रिवीजन है निशा जी बेटा ये। ओके, तो जिन बच्चों ने यार ये पढ़ा हुआ है उनको बहुत आसान लगेगा, और जिन्होंने नहीं पढ़ा हुआ है उनके लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा जी, देख लो। ओके, क्योंकि तुम घर पे तो पढ़ते नहीं हो, तुम्हारे लिए यहां पे मैं लेकर आया हूं फ्री में वो भी। हाँ जी, अब नाम पद्धति कि यार इनका नामकरण कैसे करते हैं, हेलो एल्केनों का नामकरण कैसे किया जाता है। तो अब आती है नेमिंग, ठीक है। तो अब बात करेंगे यार यहां पर हेलो एल्केनों का नामकरण, हेलो एल्केनों का नामकरण। तो बच्चों हेलो एल्केनों का नामकरण कैसे करते हैं, आइए उस पर बात करें। आर एक्स ये क्या है मेरा, हेलो एल्केन है। अब इसका सामान्य नामकरण भी होता है और आईयूपीएसी नामकरण भी होता है। बोलो, सामान्य नामकरण भी होता है, आईयूपीएसी नामकरण भी होता है। सर ये चैप्टर मैं फर्स्ट टाइम देख रही हूं, ओहो फिर भी अच्छे समझ में आ रहा है, thank you बेटा। हाँ जी बेटा पढ़ लो अब तो। आर एक्स एल्किल, आर एक्स एक हेलो एल्केन होता है, होता है कि नहीं होता है। इसका साम आईयूपीएसी नाम क्या लिखा जाता है, आईयूपीएसी नेम कैसे लिखते हैं? अगर कोई आर एक्स ए तो उसको आईयूपीएसी में लिखा जाता है। हेलोजन को सदैव प्रतिस्थापी माना जाता है। आईयूपीएसी क्या बोलती है कि हेलोजन सदैव प्रतिस्थापी होता है और प्रतिस्थापी को आगे लिखा जाता है हेलो एल्केन। कैसे लिखेंगे इसको, हेलो एल्केन। जो भी हेलोजन है, क्लोरीन है तो क्लोरो, ब्रोमीन है तो ब्रोमो, आयोडीन है तो आयोडो और फ्लोरीन है तो फ्लोरो, हेलो एल्केन के रूप में लिखेंगे। सामान्य नाम, कॉमन नेम, अगर हम बात करें कॉमन नेम तो कॉमन नेम कैसे लिखा जाता है बेटा? जो एल्किल समूह जुड़ा हुआ है पीछे उससे हेलाइड जुड़ा हुआ है, एल्किल समूह और पीछे हेलोजन, तो alkyl halide, alkyl halide, alkyl halide, ऐसे नाम लिखा जाता है। तो यार आईयूपीएसी में तो हेलो एल्केन लिखते हैं और सामान्य भाषा में एल्किल हेलाइड बोलते हैं। जैसे ही किसी का नाम स्कूल में सुनील है, घर पे सन्नी, तो ये स्कूल वाला नाम, ये घर वाला नाम, इसके दो दो नाम है, ये आईयूपीएसी और ये कॉमन नेम, ठीक है। तो अब चलिए बच्चों यहां पर कुछ क्वेश्चन, छोटे छोटे क्वेश्चन देख लेते हैं अपन, ताकि हमें अच्छे से ये चीजें क्लियर हो जाए। जैसे कि यौगिक, यहां पर उनका सामान्य नाम, यहां पर उनका आईयूपीएसी नेम। हाँ जी, तो जैसे कि देखो ध्यान से यार, यहां पर अगर मैंने जोड़ दिया मेथिल, यहां पर जोड़ दिया इससे Cl, CH3 से Cl जोड़ दिया तो मेथिल क्लोराइड। अरे ऐसे ही लिखते हैं एल्किल हैलाइड, तो आगे एल्किल समूह एक कार्बन का मेथिल और Cl के लिए क्लोराइड, तो यहां पे नाम क्या बन जाएगा, मेथिल क्लोराइड। बोलो जी बोलो, क्या समझ में आया, मेथिल क्लोराइड। आईयूपीएसी में हेलो एल्केन, हेलोजन कौन है, Cl, तो क्लोरो एल्केन कितने कार्बन का, एक कार्बन का मीथेन, क्लोरोमीथेन। पक्की बात। अगला देखो, हाँ जी, अगर मैंने लिखा C H three C H two, यहां पे लिख दिया इस बार Br, सामान्य नाम एल्किल हैलाइड, तो दो कार्बन का एथिल, Br जोड़ दिया bromide, ethyl bromide, ethyl bromide हो गया क्या, ओके। आईयूपीएसी में चले जाओ, हेलो एल्केन, ब्रोमो दो कार्बन के लिए इथेन, ब्रोमो इथेन, पक्का। अब जरा देखो ध्यान से थर्ड, अगर मैंने यहां पर तीन कार्बन लगा दिए, तीन कार्बन लगा दिए, जैसे कि यहां पे आयोडीन जोड़ दिया, तो एल्किल हैलाइड तीन कार्बन से बनता है प्रोपेन, प्रोपेन से बनता है प्रोपिल, तो propyl iodide, propyl iodide, propyl iodide, हाँ या ना, क्या बोलूंगा, प्रोपिल आयोडाइड, प्रोपिल आयोडाइड। लेकिन यहां पर तीनों के तीनों कार्बन सीधे हैं, तीनों के तीनों कार्बन सीधे हैं और अंतिम कार्बन से हाइड्रोजन हटा के मैंने आयोडीन जोड़ा, इसको बोलते हैं एन एल्किल, एन एल्किल, तो एन प्रोपिल, एन प्रोपिल, पक्की बात है। आईयूपीएसी नामकरण हेलो एल्केन, आयोडीन के लिए आयोडो लिख देंगे, नामकरण कर दो, एक दो तीन, अब ज्यादा कार्बन हो गए तो अंकन करना पड़ेगा। वन आयोडोप्रोपेन, क्या बोलेंगे इसको, वन आयोडोप्रोपेन, जिधर से आयोडीन नजदीक हो उधर से अंकन कर दो, वन आयोडोप्रोपेन। हाँ जी, अगर मैंने इसकी शक्ल ऐसी कर दी, हाँ जी, यहां पे कुछ लगा दिया, तो कितने कार्बन का एल्किल, तीन कार्बन का प्रोपिल, लेकिन ये तो आइसो समूह है, C H three C H C H three को आइसो बोला जाता है बेटा, C H three C H C H three को आइसो बोलते हैं, C H three C H C H three iso होता है, तो तीन कार्बन का आइसोप्रोपिल, आइसोप्रोपिल, तो यहां पर क्या बोलेंगे इसको, आइसोप्रोपिल। हैलाइड कौन है, Cl, तो क्लोराइड, आइसोप्रोपिल क्लोराइड।
आईयूपीएसी में मेन कार्बन चेन का चुनाव करो, तीन कार्बन की, एक दो तीन, दो नंबर पर Cl, two chloro methane, two chloro, sorry, two chloro propane, two chloro propane बनेगा कि नहीं बनेगा दोस्तों? अरे बनेगा यार, बहुत ही सिंपल चल रहा है सर, मजा आ रहा है। हो गया तो ये ध्यान रखना है। अगर चार कार्बन हो तो वन टू थ्री फोर और यहां पे जोड़ दिया मैंने सीएल। चार कार्बन का एल्किल, चार से चार का होता है ब्यूटेन, ब्यूटेन से बन गया butyl, butyl chloride, butyl chloride. क्या हो गया ये? ब्यूटिल क्लोराइड। क्या हो गया ये? ब्यूटिल क्लोराइड, सामान्य नाम। अब वही बात, अब वही बात, क्या चारों के चारों कार्बन सीधे जुड़े हुए हैं? हाँ, और लास्ट वाले कार्बन से यहां सी एच थ्री कर दो तो ब्यूटेन बन जाएगा। सारे के सारे कार्बन सीधे हो तो उसको बोलते हैं एन ब्यूटेन, एन एल्केन। तो इसके अंतिम वाले से हाइड्रोजन हटाया। देखो एन कब लगाते हैं, एक बच्चा बोल रहा है कि सर एन क्यों आया, एन कब लगाते हैं? एन तब लगाते हैं जब आप किसी सीधे एल्केन में से लास्ट कार्बन से हाइड्रोजन हटाओ। तो जब एल्किल समूह बनता है ना तो वहां एन लगाते हैं। चारों के चारों कार्बन सीधे हैं, इससे मैंने एच हटा करके सीएल जोड़ दिया तो एन एल्किल बन गया। ठीक है, तो N butyl chloride, N butyl chloride. IUPAC नामकरण कर दो, one two three four, one chlorobutane, one chlorobutane. क्या होगा कि नहीं होगा, क्या होगा कि नहीं होगा? वन क्लोरोब्यूटेन। साल भर पढ़े हो तो अच्छे से आएगा, अगर तुमने साल भर मेहनत नहीं करी है तो अभी तुम्हारा ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा, पता चल जाएगा। ओके, अब जरा देखो ध्यान से अगला। हाँ जी, इसे मैं थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया, यहां पर थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया यार, मैंने सीएल यहां लगा दिया। आईयूपीएसी नामकरण कर सकते हो, एक दो तीन चार, दो नंबर पे chloro, two chlorobutane, two chlorobutane, IUPAC नाम तो लिख देंगे, लेकिन सामान्य नाम, सामान्य नाम, सामान्य नामकरण कैसे करें? एक दो तीन चार, चार कार्बन का होता है ब्यूटिल, क्योंकि एल्केन से हाइड्रोजन हटाते हैं तो एल्किल समूह बनता है, तो चार कार्बन का ब्यूटेन होता है, ब्यूटेन से हाइड्रोजन हटाया ब्यूटिल बना। लेकिन कौन सा ब्यूटिल? ऐसे कार्बन से हमने हाइड्रोजन हटाया है जो कि दो कार्बन से सीधा जुड़ा हुआ है, इधर भी इधर भी। इसकी डिग्री है बेटा टू।
इसलिए ये ब्यूटिल तो है, लेकिन इस ब्यूटिल को बोलते हैं द्वितीयक ब्यूटिल। यह है two degree butyl chloride, two degree butyl chloride. क्या है ये? टू डिग्री ब्यूटिल क्लोराइड। क्या है ये? टू डिग्री ब्यूटिल क्लोराइड, क्योंकि यहां पर आपको फिर डिग्री देखनी है। अब जरा देखो ध्यान से यहां पर अगला, हाँ जी ये ले लिया। अब जरा देखो ध्यान से, इसको हटा दो, अभी भी चार कार्बन ही है, टोटल चार कार्बन है, तो चार कार्बन का एल्किल समूह ब्यूटिल होता है। अरे चार कार्बन का एल्किल समूह ब्यूटिल होता है, ये कौन सा ब्यूटिल है? C H three C H C H three iso समूह है, C H three C H C H three iso है, C H three C H C H three iso है, तो आइसोब्यूटिल, आइसोब्यूटिल क्लोराइड। अब आईयूपीएसी नामकरण कर दो, चेन मान लो एक दो तीन, वन पे क्लोरो टू पे methyl, one chloro two methyl propane. क्या बोलती पब्लिक, समझ आया क्या बिडू? समझ में आया सब बच्चों को? क्लियर हो गया? ओके जी। स्मृति पाल आ, सर मेरे को आईयूपीएसी नाम नहीं आता, तो बेटा सीखो, ये लास्ट टाइम चल रहा है, अब तो तुम्हें NEET के एग्जाम की तैयारी करनी है, ये वन शॉट रिवीजन है, ठीक है। हाँ जी अगला देखो, हाँ जी ये लो, ओके। और यहां पर अगर मैंने सीएल जोड़ दिया, इसका नाम क्या बनेगा, इसका नाम क्या बनेगा? देखो अगर मैं सीएल हटा लूं तो चार कार्बन तो अब भी है, हाइड्रोजन मैंने क्या कर दिया, हाइड्रोजन हटा दिया, इस कार्बन की संयोजकता मुक्त हो गई, तो ये चार कार्बन का एल्किल समूह ब्यूटिल। लेकिन न तो ये आइसो है, आइसो में क्या होता है C H three C H, यहां सी एच तो है ही नहीं, ठीक है, ये आइसो नहीं है। अबे नियो पांच कार्बन का होता है बेटे, पांच कार्बन का होता है, नियो भी नहीं है। तो यहां पर क्या होएगा, यहां पर क्या होगा, एक ये कार्बन देखो, फिर इसकी डिग्री देखो, ना तो ये एन है, ना ये आइसो है, ना ये नियो है, तो फिर डिग्री देखो, इस कार्बन की डिग्री देखो यार, ये कार्बन एक दो तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, थ्री डिग्री, क्या है ये थ्री डिग्री, तो three degree butyl chloride, three degree butyl chloride, three degree butyl chloride. हाँ या ना बोलो यार। अगर बी आर होता तो ब्रोमाइड लगाते, आयोडीन होता तो आयोडाइड लगाते। क्लियर हो गया क्या? पक्की बात, आईयूपीएसी नामकरण कर लोगे।
दो नंबर पे क्लोरो, दो नंबर पर मेथिल। टू क्लोरो पहले आएगा, फिर टू मेथिल बाद में आएगा, ओके, फिर तीन कार्बन के लिए प्रोप। चेन में तीन कार्बन है ना, इसलिए क्लोरो पहले क्यों आया? क्योंकि क्लोरो में सी आता है, मेथिल में एम आता है। ओके, तो यार सर एक वाले में आइसो क्यों नहीं लगा सकते? कौन से वाले में बेटे, किस वाले में आइसो लगाना चाहता है तू, बता बालक। ओके, इनमें ही लगेगा आइसो। आइसो समूह होता है, अगर तेरे को पता नहीं है तो लिख ले, कॉपी के ऊपर छत है ना खाली जगह, वहां लिख ले। इस समूह को बोलते हैं आइसो, ठीक है। हाँ जी, छह वाले में, छह वाले में आइसो क्यों लगेगा? C S three C H C H three है क्या इधर, है क्या? नहीं है। C H three C H C H three होना चाहिए आइसो, ठीक है। ओके, अब जैसे कि तुम्हारे सामने कुछ क्वेश्चन, अब जैसे कि तुम्हारे सामने कुछ क्वेश्चन, आपको यहां पर इनकी संरचना बनानी है, आपको यहां पर इनकी संरचना बनानी है। हाँ जी, नियो, अच्छा देख नियो देख ले एक बार। नियो होता है बेटे पांच कार्बन का ये समूह, ये होता है नियो, पांच कार्बन का होता है नियो पेंटिल, नियो पेंटिल, ये पांच कार्बन का यहां लगा दे सीएल, ये समूह कहलाता है नियो। तो नियो पेंटिल, नियो लिख दिया। कितने, कितने कार्बन है टोटल इसमें? पांच, तो नियो पांच कार्बन से पेंटेन बनता है, हाइड्रोजन हटाने बन जाएगा पेंटिल, तो neo pentyl chloride, neopentyl chloride. IUPAC नामकरण अगर हम करें तो देखो ध्यान से, एक दो तीन कार्बन की चेन, इससे एक मान ले, एक दो तीन, तो एक पे क्लोरो, दो पे दो मेथिल, तो one chloro two two dimethyl propane. हाँ जी, देखो ध्यान से क्या हो जाएगा, one chloro two comma two dimethyl, बोलो जी प्रोपेन होगा कि नहीं होगा रसगुल्लो, बोलो यार क्या होगा, समझ में आया क्या? One chloro two comma two dimethyl propane, very good. कर लोगे दीक्षा जी, सब बच्चे बढ़िया से कर लोगे यार। अब चलो तुम्हारे कुछ क्वेश्चन है, इनको निपटा देते हैं। सर ब्यूटेन दूसरे में कौन से ब्यूटेन बेटा? सपना जी अब इधर देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन, हाँ जी, अगर मेरे को इनकी संरचनाएं बनानी हो, क्योंकि देखो ध्यान से, पेपर वाला इतना भोला नहीं होता है कि तुम्हें सब कुछ पका पकाया दे दे, तुम्हें बनाना पड़ेगा। पेपर में नाम दे रखा होगा तो पहले तुम्हें उसकी संरचना बनानी होगी, फिर पता चलेगा इससे क्या उत्पाद बनेगा। ठीक है, तो जैसे कि मान लो यह यौगिक दिया गया और तुमसे बोला गया इसमें कुछ करवाओ, तो कैसे करवाओगे जब तक तुम्हें संरचना बनानी नहीं आती है। तो चलो ही चलो, यहां पर पहले की संरचना बनाते हैं। सबसे पहले लास्ट में देखो पेंटेन मतलब पांच कार्बन है, ओके, दो नंबर पर क्लोरीन है, तीन नंबर पर मेथिल है, ये बन गया भैया। बाकी संयोजकताएं हाइड्रोजन से बैलेंस करा दो, ठीक है, ओके। हाँ अब हिंदी में लिख दूंगा बेटा, हिंदी में लिख दूंगा। अगला one chloro four ethyl cyclohexane, cyclohexane, cyclo मतलब चक्रीय, हेक्स मतलब छह कार्बन, साइक्लोहेक्सेन बन गया। एक नंबर पर क्लोरीन लगा दिया, लगा दिया, लगा दिया। चार नंबर पर एथिल, ये एक दो तीन चार, चार नंबर पर एथिल। एथिल समूह कितने कार्बन का होता है? दो कार्बन का। एथिल क्या होता है? सी टू एच फाइव। क्या होता है बच्चे? सी टू एच फाइव। तो ये बन गया यार, हाँ है ना। अगला देखो तीसरा, फोर तृतीयक butyl, three iodo heptane. Heptane last में मेन चेन आती है ना, हेप्ट मतलब सात कार्बन, एक दो तीन चार पांच छह सात, क्या सात हो गए? हाँ सात कार्बन हो गए। हो गए बच्चे, हो गए क्या यार, सात कार्बन। चार पर तृतीयक ब्यूटिल, एक दो तीन चार, चार पर क्या लगाना है? ब्यूटिल समूह, तृतीयक ब्यूटिल। ये रहा तृतीयक ब्यूटिल, बोला था हमने इसको। ये समूह देखो इसकी डिग्री तीन है, तृतीयक ब्यूटिल, ये समूह इस कार्बन से तीन कार्बन जुड़े हुए हैं, ये है वहां जाके चिपका दो ऐसा का ऐसा। तृतीयक ब्यूटिल क्या होता है? ये होता है, ये तृतीयक ब्यूटिल लगा दिया, ओके। हाँ जी, थ्री आयोडो, तीन नंबर पर आयोडीन, एक दो तीन, ये लगा दिया, ये बन गया ये यौगिक। बची संयोजकता है हाइड्रोजन से बैलेंस कर दो। गुड आफ्टरनून। अरे समझ में आया क्या? बहुत ही सिंपल है। अगला देखो फोर्थ वाला, हाँ जी, one four di bromo but two ene, but two ene, but मतलब चार कार्बन, टू इन दो नंबर पर डबल बॉन्ड, वन फोर पहले और चौथे पर ब्रोमीन, रसगुल्लो समझ में आया? ये हो गया। अगला देखो पांचवा, अगला देखो पांचवा, वन ब्रोमो फोर द्वितीयक ब्यूटिल टू मेथिल बेंजीन। लास्ट में क्या लिखा हुआ है? बेंजील। लास्ट में क्या लिखा हुआ है? बेंजीन। तो ये बना दी बेंजीन। ये बेंजीन है नहीं है, ये है साइक्लोहेक्सेन। आते हैं बच्चे, आते हैं, आते हैं, आते हैं। ये अब बनी बेंजीन। तो अब जरा देखो ध्यान से, वन पर ब्रोमो, अब किसको वन मानू? किसी को भी वन मान ले, जैसे कि मैंने मान लिया इसको वन, यहां पे जोड़ दिया ब्रोमीन। चार नंबर पर, इस चार नंबर पर क्या जोड़ना है मेरे को? द्वितीयक ब्यूटिल, द्वितीयक ब्यूटिल। अब द्वितीयक ब्यूटिल क्या होता है? क्या ये होता है? क्या इसको द्वितीयक ब्यूटिल बोलते हैं बेटा? अरे सर, चार कार्बन का एल्किल समूह ब्यूटिल कहलाता है, लेकिन टू डिग्री वाले कार्बन से हाइड्रोजन हटाओ तो द्वितीयक ब्यूटिल बनता है। ये क्या है तुम्हारा? टू डिग्री ब्यूटिल या द्वितीयक ब्यूटिल? यस और नो बोलो। अरे हाँ या ना? बिल्कुल जी बेटा जी, तुम्हारे ट्वेल्थ के ही एनसीईआरटी, मैंने क्या कहा, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी से हम रिवीजन कर रहे हैं। ओके, तो ये बन गया। अब चार नंबर पर ये जोड़ दो, यहां सी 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 ये जोड़ दिया। ओके, बाकी हाइड्रोजन बैलेंस कर लेंगे। और दो नंबर पर मेथिल, एक दो नंबर पर मेथिल, तो ये बन गया। वन ब्रोमो, फोर नंबर पर क्या है? द्वितीयक ब्यूटिल, और दो नंबर पर मेथिल बेंजीन। डन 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 कटाक, ये खत्म। पांचों की पांचों संरचनाएं बनानी आई बच्चों, क्लियर हो गया क्या? NEET में तो बना के देते हैं, नहीं देते बेटा जी। कभी कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें नाम दिया जाता है कि ये फलाना कोई यौगिक है, इस यौगिक का तुम्हें क्या करवाना है, इस यौगिक का तुम्हें फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया करानी है, क्या होएगा, इस यौगिक को जब हमने गर्म किया एल्कोहलिक केओएच की उपस्थिति में तो क्या होएगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है, अब हमारा अगला टॉपिक है नामकरण हो गया। अब थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं। सीएक्स बंध की प्रकृति, सीएक्स बंध की प्रकृति कि यार ये सीएक्स बंध कैसा होता है, तो यार हेलोजन है और यहां पर ये कार्बन है। तो मेरे को ये बताओ, क्या कार्बन और हेलोजन दोनों अलग-अलग तत्व हैं? हैं। तो दोनों की क्या विद्युत ऋणताएं समान होएगी? नहीं।
हमें यह पता है कि हेलोजन ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचने वाले होते हैं क्योंकि इनकी विद्युत ऋणता ज्यादा होती है। विद्युत ऋणता जानते हो ना, इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की क्षमता। यह एक बंध है, इस बंध में दो इलेक्ट्रॉन है, एक इस कार्बन का, एक इस हेलोजन का, हाँ या ना। लेकिन कार्बन और हेलोजन में हमें यह पता है कि हेलोजन अधिक विद्युत ऋणी होता है, इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो इलेक्ट्रॉन जस्ट बीच में न होकर के थोड़े से इधर होंगे, इस वजह से इसके ऊपर आंशिक रूप से ऋणावेश होता है, इसके ऊपर आंशिक रूप से धनावेश होता है। क्या ये बात समझ में आई कि यार कार्बन और हेलोजन वाला बंध ध्रुवीय होता है, उसमें ध्रुवीयता आ जाती है क्योंकि दोनों अलग-अलग तत्व है तो इनकी विद्युत ऋणताएं अलग-अलग है। हेलोजन ज्यादा विद्युत ऋणता वाला होता है तो ये इलेक्ट्रॉन खींचता है, इस पर ऋणावेश आता है। तो अब इन्हीं पर हमें कुछ कॉन्सेप्ट पर ये एक टेबल दे रखी है एनसीईआरटी में, जिसको देखो बहुत सिंपल है, ये तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। जैसे कि देखो ध्यान से, यहां पर अगर मैंने मेथिल से जोड़ दिया, देखो थोड़ा सा सही लिखता हूं, इसको सही लिखा, ये कार्बन यहां जोड़ा फ्लोरीन, इससे जुड़े हुए तीन हाइड्रोजन, ठीक है, जोड़ दिए। फिर अगला यहां जोड़ दिया क्लोरीन, मेथिल क्लोराइड, फिर मेथिल ब्रोमाइड, ओके, हाँ जी, फिर मेथिल आयोडाइड। ये हमें चार कंपाउंड दे रखे हैं, ओके। तो एनसीईआरटी में ये टेबल दे रखी है, आपको ये टेबल याद नहीं करनी है, टेबल याद नहीं करनी है, बहुत ही आसान है बेटा, टेबल याद नहीं करनी, आपको ध्यान रखना है कि यार ये कैसे कैसे बढ़ रहा है, घट रहा है। पहला बंद लंबाई, अरे यार इस बंद की लंबाई देखो, इसकी देखो, इसकी देखो, सबसे बड़ी किसकी होगी? आयोडीन के साथ जब बंद बनाए, क्योंकि आयोडीन का आकार बड़ा होता है। कार्बन तो फिक्स है, एक बार फ्लोरीन जुड़ा, एक बार क्लोरीन जुड़ा, एक बार ब्रोमीन जुड़ा, एक बार आयोडीन जुड़ा, तो बंध लंबाइयां बढ़ती चली जाएगी। देखो फ्लोरीन, कार्बन फ्लोरीन बंध छोटा है, देखो एक सौ उनचालीस, फिर एक सौ अठहत्तर, एक सौ तिरानवे और ये दो सौ चार, दो सौ चौदह, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है बंध लंबाई। क्यों? क्योंकि हेलोजन का आकार बढ़ता जा रहा है। बस ये देखो फ्लोरीन छोटा सा, ये थोड़ा बड़ा, ये और बड़ा, ये बहुत बड़ा। समझ में आया क्या? अरे समझ में आया क्या? तो बंध लंबाइयां बढ़ रही है, वही दे रखा है। बंध एंथैल्पी, अगर बंध बड़ा होगा, एंथैल्पी का मतलब ऊर्जा, ठीक है, तो जरा देखो ध्यान से, जो बंध बड़ा है उसको तोड़ने के लिए कम ऊर्जा देनी पड़ेगी, हाँ या ना? यार सबसे छोटा बंध ये है, सबसे छोटा बंध ये है, यहां ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी, ये थोड़ा बड़ा कम ऊर्जा देनी पड़ेगी, ये थोड़ा और बड़ा कम ऊर्जा देनी, यहां बहुत कम। तो देखो ऊर्जा का क्रम घट रहा है कि यार यहां ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी, फिर यहां इतनी, फिर यहां इतनी, यहां सबसे कम। तो आपको घटता क्रम बढ़ता क्रम बस ये देखना है, जो कि बहुत सिंपल है यार। अगला द्विध्रुव आघूर्ण म्यू। म्यू क्या होता है? देखो म्यू बराबर होता है Q into D, आवेश गुणा आवेशों के बीच की दूरी। म्यू बराबर होता है Q into D, आवेश गुणा आवेश के बीच की दूरी। तो देखो ध्यान से यार, एक बार मैंने कार्बन से फ्लोरीन लगाया, एक बार क्लोरीन लगाया, एक बार ब्रोमीन लगाया, एक बार आयोडीन लगाया। क्या फ्लोरीन ज्यादा विद्युत ऋणी है? हाँ। तो वो ज्यादा खींचेगा? हाँ। तो क्या आवेश ज्यादा चढ़ेगा? हाँ। तो उस वजह से बेटा जी देखो ध्यान से, यह एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट है जो मैं आपको बताना चाहूंगा। और यहां पर देखो एक कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको क्लियर करवाना चाहूंगा। इसको मैं हटा दूं, अब इस वाली चीज को मैं हटा दूं। देखो ध्यान से, यहां पर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि यार ये है मेरे पास सी एस थ्री एफ, ये है मेरे पास C S three C L, ये है मेरे पास सी एस थ्री बी आर और ये है मेरे पास सी एस थ्री आई। सबसे ज्यादा विद्युत ऋणता फ्लोरीन की है, तो फ्लोरीन पर ज्यादा ऋणावेश आया होगा, तो Q का मान फ्लोरीन पर ज्यादा बड़ा होगा। अरे ये देखो ना, Q into D, Q fluorine के ऊपर ज्यादा आया होगा आवेश, Q बढ़ गया होगा। ओके, तो जरा देखो ध्यान से, फ्लोरीन के केस में म्यू का मान ज्यादा आना चाहिए सबसे, लेकिन देखो ध्यान से, यहां 1.84 है, यहां 1.86 है, क्लोरीन में ज्यादा है। ओके, फिर 1.83, 1.63, फिर बाद में घट रहा है। तो यार इसका सही ऑर्डर क्या है कि सबसे ज्यादा म्यू का मान इसके लिए होता है, फिर इसके लिए, फिर, फिर घटते क्रम में। ये ध्यान रखना। ऐसा क्यों? क्योंकि यार फ्लोरीन अच्छी विद्युत ऋणता रखता है, खींचने का काम करता है, लेकिन क्लोरीन भी करता है। ठीक है, क्लोरीन के केस में भी आवेश ज्यादा है और थोड़ा बड़ा है तो दूरियां भी ज्यादा है, तो यहां पर डी भी ज्यादा है, तो आवेश ज्यादा, दूरी ज्यादा, तो दोनों का गुणनफल ज्यादा। क्यों क्या है? आवेश। अरे अगर आवेश भी ज्यादा है और दूरी भी ठीक ठाक है तो उनका गुणनफल ज्यादा आएगा या कम? ज्यादा आएगा। इसीलिए सी सी एल बंध का द्विध्रुव आघूर्ण ज्यादा होता है सी एफ की तुलना में। क्यों? क्योंकि कार्बन और फ्लोरीन के बीच में विद्युत ऋणताओं का अंतर ज्यादा है, ठीक है, यहां पर आवेश ज्यादा है लेकिन दूरी कम है। छोटे छोटे हैं ना, अभी अभी देखा था छोटे छोटे दूरियां कम है, दूरियां कम है तो Q into D का गुणनफल कम आएगा, ठीक है। इस वजह से यहां पर C C L, C C L बंद का म्यू ज्यादा आया, फिर सी एफ का, फिर सी बी आर का और सी आई का, ठीक है। इस तरीके से ये घटता हुआ क्रम आता है, बहुत ही सिंपल है, ये ध्यान रखना है। तो बंध लंबाई, बंध ऊर्जा और म्यू का मान कैसे होता है, सिंपल सा है यार। ये म्यू तो आपको केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ाते हैं, ओके, यहां की बजाय इसको केमिकल बॉन्डिंग में भी आपने पढ़ा होगा, सरल सी चीज है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया। अब इनके निर्माण के बारे में बात करते हैं कि यार ये बनाते कैसे हैं, ये बनाते कैसे हैं। तो चलो जी चलो, अब बात करते हैं यार लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी अपनी सीरीज चल रही है, जिसमें मैं यहां पर आपको हेलो एल्केन वाला चैप्टर का वन शॉट करवाने आया हूं। एल्कोहल से कैसे बनाते हैं? एल्कोहल भाई साहब क्या होते हैं? आर ओ एच होते हैं। तो हम एल्कोहल से कैसे बनाते हैं? क्या एल्किल हैलाइड? तो जरा देखो ध्यान से, तीन अभिक्रियाएं एच एक्स के साथ, P C X, three P, P X five के साथ और S O C L two, तीन अभिक्रियाएं, बहुत ही तीन। पहला है बेटा एच एक्स के साथ, एच एक्स के साथ क्रिया। अब एच एक्स क्या होता है? एच एक्स में एक्स होता है बेटा आपका कोई भी halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine. तो एच एक्स बोले तो H F, H C L, H B R, H I, ऐसे। तो होता क्या है, सिंपल सा, जब एल्कोहल लेते हैं उसकी अभिक्रिया जब एच एक्स के साथ करवाते हैं तो हमें क्या बनाना है, एल्कोहल से क्या बनाना है हमें, एल्किल हेलाइड। हम क्या बना रहे हैं, आर एक्स. तो मेरे को इससे OH हटाना है और एक्स जोड़ना है, तभी तो आर एक्स बनेगा। हमें क्या बनाना है, आर एक्स बनाना है। अरे भैया तुम यहां आ जाओ, हम यहां चले जाते हैं, ठीक है। प्रतिस्थापन, वो अक्षय कुमार वाला सीन देखा ऐसा वाला एक्सचेंज, ठीक है, कि हेलोजन इधर OH उधर, तो आर एक्स बन जाएगा, ये H O H, H two O बाहर निकल जाएगा, एल्किल हेलाइड बन जाएगा। क्या बन गया ये, एल्किल हेलाइड बन गया। तो यार ऐसे आप एल्किल हेलाइड बना सकते हो, कोई भी एल्कोहल ले लो, कोई भी एल्कोहल ले लो, उसके साथ अभिक्रिया करवा दो। यहां पर जैसे कि देखो मैंने ले लिया मेथिल एल्कोहल, अरे यार यहां पर एच बी आर ले लिया, इसके साथ अभिक्रिया करवा दी, बोलो क्या बनेगा, OH हटा के बी आर लगाएंगे। अरे यार ये हेलोजन है बी आर, OH जाएगा बी आर आएगा, काम हो जाएगा, खत्म बात, लो कर लो बात, ये बन गया हमारा उत्पाद, ये जल, ये क्या बन गया, आइसोप्रोपिल ब्रोमाइड। आइसोप्रोपिल ब्रोमाइड बना कि नहीं बना, ये आइसो समूह, ये बी आर, आइसोप्रोपिल bromide. Okay, isopropyl bromide बन जाएगा। कितना सरल है, कितना सिंपल है। एच एक्स के साथ अभिक्रिया करवा के करवा सकते हो आप। ओके, दूसरी आपके और भी है, जैसे कि एक PCl3 और PCl5 के साथ इसके जरिए बना सकते हो। ये भी दे रखी है आपकी एनसीईआरटी में बेटा, ये रिवीजन चल रहा है खटाखट खटाखट। तो देखो ध्यान से, जब आप एल्कोहल की अभिक्रिया PCl3 के साथ करवाते थे तो क्या होता था, तब भी OH हटता था, यहां से Cl आता था, आया आया, ठीक है, Cl आया, कितने Cl है यहां पे, तीन, तो यहां तीन लगा दो। उस चक्कर में R कितने हो गए, तीन, तो यहां तीन R लगा दो, तो OH भी तीन हो गए, तो तीन OH निकल गए, P के साथ जुड़ गए, POH whole thrice. लेकिन ये ऐसा नहीं होता, इसको ऐसे लिखा जाता है H3PO3, इसको बोलते हैं फॉस्फोरस अम्ल, फॉस्फोरस अम्ल। क्या यार ये बात समझ में आएगी आपको? जब एल्कोहल की अभिक्रिया PCl3 के साथ करवाई जाती तो क्या बनता है ये पूछता है आपसे। हेलोजन हटाना है, OH निकालना है, बस ये करना है। क्या करना है? हेलोजन को जोड़ना है, OH को हटाना है, बस ये दिमाग में रख और कुछ मत कर। क्लियर हो गया? जैसे कि देख ध्यान से, यहां पर तेरे को दे रखा है कोई OH, ये बेंजीन नहीं है, ठीक है। अब तेरे को PCl3 के साथ अभिक्रिया करवानी है और तेरे से बोला जाए क्या बनेगा, अरे सर OH हटाएंगे, Cl जोड़ देंगे, बस ये बन गया, खत्म बात। दिमाग में कुछ अर्थ इधर उधर की बातें नहीं लानी, बस OH हटा के Cl जोड़ना है, खत्म बात। फॉस्फोरस अम्ल होता है बेटा, वो फॉस्फोरिक अम्ल अलग होता है, H3PO4 होता है, खत्म। ओके, अब जरा देखो ध्यान से, हाँ या ना? ओके, तो यार ये समझ में आ गया। तो PCl5 से भी सेम ऐसा ही हो जाता है, PCl5 से, PCl5 में भी सेम ऐसे ही होता है, परंतु थोड़ा सा अलग है। ये ROH, जब इसकी अभिक्रिया PCl5 के साथ करवाई जाती है तो वही बात, OH हटा के Cl तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा भाई, जुड़ गया। लेकिन OH में से जो हाइड्रोजन है ना, वो एक Cl लेकर के अलग हो जाता है। पांच Cl है हमारे पास, एक Cl alkyl से जोड़ो, RCl बन गया, एक Cl H के साथ जोड़ो, Cl और H, HCl बाहर। अब बचा क्या, एक फॉस्फोरस, एक ऑक्सीजन और यहां तीन Cl, POCl3, ये अलग निकल गया, ये फिर से RCl बन गया। अरे हाँ या ना, क्लियर हो गया? मैं एकदम बढ़िया हूं बच्चों। तो आप आराम से एल्कोहल से एल्किल क्लोराइड बना सकते हो। एल्कोहल से एल्किल क्लोराइड बनाना हो तो ये अभिक्रिया भी करवा सकते हो। PCl5 दिया जाए तब भी आपको क्या बनाना है, एल्किल क्लोराइड बनाना है, सिंपल सा है। ओके, ये बन गया आपका फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड। समझ में आया क्या बच्चों? ऑक्सीक्लोराइड। बोलो जी बोलो, समझ में आया? जैसे कि ऐसा ही कोई उदाहरण इस पे दे दिया जाए तो, जैसे कि मान लो आपको कोई कंपाउंड दे रखा है, ठीक है, यहां पे दे रखा है OH, अब यहां पे PCl5 के साथ अभिक्रिया करा दी, बोलो आपसे क्या बनेगा? आपसे सह उत्पाद नहीं पूछ रहा, आपसे पूछ रहा है बताओ इसमें क्या बनेगा उत्पाद। तो भैया आपसे जो कार्बनिक यौगिक बनता है ना वो बनाना है, सह उत्पाद नहीं बनाने होते, ठीक है। Cl हटा के OH लगाएंगे, खत्म बात, मतलब सॉरी OH हटा के Cl लगाएंगे, ये बनेगा गुरुजी, खत्म है, इसमें फ्री अभिक्रिया। तो कैसा भी क्वेश्चन आए कर सकते हो। अगली अगली अभिक्रिया है, अच्छा अगर मेरे को एल्कोहल से, अगर मेरे को एल्कोहल से किसी और की अभिक्रिया करवा दी जाए, जैसे कि P plus I to के साथ अभिक्रिया करवा दी, P plus B R two के साथ अभिक्रिया करा दी, तो देखो जब आपको ब्रोमाइड बनाना होता है और आयोडाइड बनाना होता है तो बेटा हम ये लेते हैं P plus I two, P plus B R two, क्योंकि जो पी बी आर थ्री होते हैं या पी आई थ्री होते हैं ये थोड़े अस्थायी होते हैं, ठीक है, या P B R five, P I five ये अस्थायी होते हैं, तो उसकी बजाय हम लेते हैं पी प्लस आई टू, लाल फॉस्फोरस की उपस्थिति में आई टू, लाल फॉस्फोरस की उपस्थिति में बी आर टू. तो करना है क्या, आयोडीन को यहां जोड़ना है, बी आर को एक बार यहां जोड़ना है, OH को निकाल देना है, तो हमारा क्या बनेगा, आर आई बन जाएगा, यहां आर बी आर बन जाएगा, खत्म है। एनसीईआरटी की चीजें चल रही, सब कुछ जो बच्चा ढंग से पढ़ेगा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि ऑर्गेनिक में अगर आपने थ्योरी पढ़ रखी है, एक बार क्लास नोट्स अच्छे से पढ़ रखे हैं, तो रिवीजन करने में आपको आसानी होगी। समझ में आया? सब कुछ सिलेबस से आता है, लेकिन आप थ्योरी तो ढंग से पढ़ो। क्वेश्चन फिर पेपर में ऐसा घुमा के आता है कि तुम भौचक्के हो जाते हो, तुम खुद घूम जाते हो, ठीक है, कि हमारे सर ने तो पढ़ाया ही नहीं। क्लियर हो गया। अब इसी के बाद अगली है बेटा इसी में डार्जन अभिक्रिया। डार्जन अभिक्रिया, क्या डार्जन अभिक्रिया मालूम है तुम्हें? डार्जन अभिक्रिया क्या होती है? डार्जन अभिक्रिया क्या होती है? एल्कोहल से एल्किल क्लोराइड बनाने की बेस्ट विधि। क्या होता है इसमें कि सर जब एल्कोहल की अभिक्रिया SOCl2 के साथ करवाते हैं पिरिडीन माध्यम में तो क्या होता है, यहां से ClOH को हटाता है और क्या होता है, एक Cl H के साथ जुड़ता है, ओके, और ये SO और एक O, SO2, ये प्राप्त होती है। तो इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, ये एल्किल क्लोराइड तो बना, मतलब OH दे करके Cl जोड़ दिया, जोड़ दिया, साथ में दो सह उत्पाद प्राप्त हुए HCl और SO2, दोनों गैसीय अवस्था में होते हैं, पात्र से बाहर निकल जाते हैं। तो हमारा प्रोसेस आसान हो गया, हमें अलग से पृथक नहीं करना पड़ा, ठीक है। तो हमारे लिए RCl आसानी से मिल जाएगा, इसलिए इसको बेस्ट मेथड माना जाता है। अगर तुम्हें एल्कोहल से एल्किल क्लोराइड बनाना हो ना, तो आपको ये अभिक्रिया करवानी है, डार्जन अभिक्रिया। ये कौन सी अभिक्रिया है बेटा? डार्जन अभिक्रिया। जब एल्कोहल की अभिक्रिया SOCl2 से करवाई जाती है, बहुत को नाम ही नहीं पता होगा, थायोनिल क्लोराइड। बेटा रिवीजन चल रहा है, ये थायोनिल क्लोराइड, ये है थायोनिल क्लोराइड। जब एल्कोहल की अभिक्रिया थायोनिल क्लोराइड के साथ करवाई जाती है पिरिडीन माध्यम में, तो क्या बनता है? क्या बनता है? यहां पर बनता है RCl, मतलब OH हटा के Cl जोड़ना है। जहां जो OH जुड़ा हुआ है ना वहीं पे Cl जोड़ना है बेटे, बस इतना करना है। कर लोगे यार, कर लोगे यार। ये हो गया क्या? जैसे कि देखो ध्यान से तुम्हारे लिए कुछ क्वेश्चन, हम्म, यहां पे मैंने जोड़ रखा है OH, ओके। अगर मैंने इसकी अभिक्रिया जैसे कि यहां पर करवा दी P B R, P plus B R two के साथ करवा दी, या फिर SOCl2 के साथ करवा दी, ठीक है, या फिर यहां पर मैंने PCl5 के साथ करवा दी, तो क्या बनेगा? करना कुछ नहीं है सर, OH हटा के Cl जोड़ना है, Br जोड़ना है, I जोड़ना है, जो भी है जो, ठीक है, जहां के जहां, ठीक है। यहां पे जुड़ जाएगा Br है तो Br जुड़ जाएगा, ये तो डार्जन अभिक्रिया है, यहां पे क्या जुड़ जाएगा? OH जुड़ जाएगा, यहां पे क्या जुड़ जाएगा? Cl जुड़ जाएगा। लो कर लो बात, अच्छा यहां Cl जुड़ जाएगा। अभिक्रियाओं को करना आना चाहिए, बहुत आसान है, अभिक्रियाएं आपको समझ में आनी चाहिए, सब कुछ आसान है बेटा ऑर्गेनिक में, डोंट पैनिक, इट्स ऑर्गेनिक, ठीक है। बहुत सारे ने हवा बना रखा है, सर ऑर्गेनिक नहीं आती है, नहीं आती, चमकता नहीं है पेपर में। अरे तू प्रैक्टिस तो कर एक बार, नोट्स पढ़, प्रैक्टिस कर, सब आसान लगेगा, नहीं करेगा तो फिर टफ ही लगेगा, ओके। हाँ जी, अब अगला, एल्केनों के मुक्त मूलक हेलोजन के द्वारा, एल्केनों के हेलोजनीकरण के द्वारा, एल्केन ले उसकी हेलोजन के साथ अभिक्रिया करवा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, तो भी हाइड्रोजन हटेगा, हेलोजन आएगा। जैसे कि देखो ध्यान से, एल्केन, कोई भी एल्केन ले लो, हेलोजनन मतलब हेलोजन का योग, हेलोजनीकरण। जब किसी एल्केन पर हेलोजन की अभिक्रिया करवाई जाती है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य का प्रकाश, सूर्य से हमें क्या मिलती है? ऊर्जा, और ऊर्जा का सूत्र क्या होता है? E बराबर एच न्यू।
हाँ या ना? तो जरा देखो ध्यान से, जब किसी एल्किल हैलाइड, सॉरी, जब किसी एल्केन पर हेलोजन का योग, जैसे कि Cl2, Br2, इनका योग करवाया जाता है, क्या Cl2 या Br2, ये दोनों ठीक ठाक अभिक्रिया करती है। फ्लोरीन बहुत तेजी से अभिक्रिया करती है, आप कंट्रोल ही नहीं कर पाओगे, ओके, अभिक्रिया को। और आयोडीनीकरण बहुत धीमा होता है, तो हम क्या करवाते हैं, क्लोरीनीकरण और ब्रोमीनीकरण। तो अगर आपने ये लिया X2, तो X2 कैसा दिखेगा आपको, ऐसे दिखेगा। एक हेलोजन को H से जोड़ के निकाल दो और एक को यहां जोड़ दो, Rx plus HX, ये बन गया आपके एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड, हाँ या ना? अब पेपर में कैसे क्वेश्चन आएगा सर, है ना, पेपर बनाने वाले पागल थोड़ी ना आसान आसान क्वेश्चन देंगे तुमको। हाँ जी, पेपर में क्वेश्चन आया कि two methyl butane, two methyl butane के कुल कितने मोनोक्लोरो मोनोक्लोरो उत्पाद बनेंगे? ये क्वेश्चन आया पेपर में। पेपर में टू मेथिल ब्यूटेन के कुल कितने मोनोक्लोरो उत्पाद बनेंगे, ये क्वेश्चन आया पेपर में। चार ऑप्शन दिए तुम्हें, चार, बी पांच, सी छह और डी सात। अब अरे हमारे सर ने तो कराया ही नहीं sir, chemistry in everyday life याद नहीं होता बेटा, वो चैप्टर है ही थ्योरेटिकल यार, ठीक है। जब तुम्हारा पेपर आए ना उस टाइम उसको एक दो बार पढ़ लो, खत्म करो। हाँ जी बताओ, टू मेथिल ब्यूटेन का जब आप क्या करवाओगे, क्लोरीनीकरण, मतलब एक क्लोरीन जोड़ोगे तो कितने उत्पाद बनेंगे बताओ, बोलो जी बेटा। हाँ जी यार ऐसे क्वेश्चन आएगा और ये तुम्हारे सिलेबस से ही है। अब तुम्हें यही नहीं पता टू मेथिल ब्यूटेन की संरचना क्या होती है, पिक्चर वहीं खत्म हो गई ना। अरे देखो टू मेथिल ब्यूटेन, ब्यूट मतलब चार कार्बन, दो नंबर पर मेथिल लगा दो, ये चार कार्बन, टू मेथिल ब्यूटेन, अरे दो नंबर पर मेथिल और ये ब्यूटेन हो गया। अब इस पर मेरे को क्या करना है, कुल पूछा है, कुल पूछा है। और मैंने अभी कुछ दिनों पहले तुम्हें समावयवता पढ़ाया था, YouTube पर वन शॉट मेरा वीडियो पड़ा हुआ है समावयवता का, देख लेना, और उसमें ये क्वेश्चन मैंने करवाया होगा, ठीक है, ओके। तो समावयवता के अंदर मैंने आपको पढ़ाया है, कि कुल पूछे तो आपको संरचनाएं तो बनानी ही बनानी है, साथ में यह सोचना है कि किसी का त्रिविम समावयवी तो संभव नहीं है, प्रकाशित तो नहीं हो रहा कहीं पर, वो भी सोचना है। ठीक है, तो जरा देखो ध्यान से, कितने मोनोक्लोरो, मोनो का मतलब एक, एक क्लोरीन जोड़ना है तो जुड़ेगा कब, जब कोई एक हाइड्रोजन हटेगा। तो अब देखो ध्यान से, तुम्हें एक हाइड्रोजन हटा के सीएल चिपकाना है, तुम्हें एक हाइड्रोजन हटा के सीएल चिपकाना है, कितने अलग अलग रूप बन सकते हैं वो तुम्हें बताना है। अब देखो ध्यान से कैसे चेक करें कितने उत्पाद बनेंगे। देखो किसी एक केंद्र पे खड़े हो जाओ, मैं यहां खड़ा हो गया, एक कदम इधर गया सी एच थ्री, एक कदम इधर गया सी एच थ्री, दोनों सेम सेम, मतलब यहां सी एल जोड़ो या यहां सी एल जोड़ो, बात एक ही है। ओके, फिर आया सी एच टू और फिर अगली दूरी पर है सी एच थ्री। तो यार ये दोनों तो सेम सेम है, ये सी एच कहीं नहीं लिखा हुआ है, ये अलग है, ये सी एच टू अलग है, और वो सी एच थ्री दूर है, वो सी एच थ्री और दूर है, वो सबसे अलग है। तो यार इसमें चार अलग अलग कार्बन है, मतलब यहां पे सी एच जोड़ो, एच हटाओ, या यहां से एच हटाओ, बात एक ही है, या यहां से हटाओ, ये अलग प्रकार का है, यहां से भी हटा सकते हो, यहां से भी हटा सकते हो। चार अलग अलग यहां पर स्थितियां संभव है, चार अलग अलग स्थितियां हैं जिन पर सीएल जाकर के जुड़ सकता है। तो अब जरा देखो ध्यान से, नालायक को इधर देखो, या तो आप सीएल यहां से हटाओ, यहां से एच हटाओ और जोड़ दो, या यहां से एच हटाओ जोड़ दो। समझ में आया क्या? मैंने क्या किया, यहां से एच हटा के सीएल जोड़ दिया, देखो ये सीएल जोड़ दिया, सी एच टू हो गया, ये फिर बाकी वैसा का वैसा हो गया क्या, ये एक उत्पाद। अगला बोलो ना यार, एक बन गया। अब अगली बार यहां से मैं एच हटा दूं, सीएल जोड़ दूं, चमकेगा कि नहीं चमकेगा तुम्हें यार? पढ़ रहे हो ना तुम, पढ़ रहे हो ना तुम? हाँ जी, ये दूसरा बन गया। तीसरा, यहां से सीएल हटा, यहां से एच हटा दो, सीएल जोड़ दो। बच्चे अगर नीट क्लियर करना इतना ही हलवा होता तो हर कोई डॉक्टर बन जाता ना। ओके, थोड़ी मेहनत करोगे तो आप वास्तव में क्लियर कर लोगे, कोई मजाक नहीं है। या फिर लास्ट से यहां निकाल दो। ओके, क्या ये चार उत्पाद बनेंगे? क्या यार ये चार उत्पाद बनेंगे? सर चार संरचनाएं बनेगी। कितनी संरचनाएं बनेगी? चार संरचनाएं बनेगी। हमने टिक करके आ गए।
अरे बिल्कुल सर ने जो पढ़ाया था वही आया, अरे मेरा तो सही है एकदम। लेकिन पता चला सर जब आंसर की, मेरा दोस्त तो बोल रहा है छह और मेरे आ रहा है चार, कुछ तो लपड़ा है। मेरा दोस्त बोल रहा है छह और मेरे आया है चार, मैं बड़ा खुश होके बाहर आया, अरे यार मजा आ गया। लेकिन आपने समावयवता तो देखी ही नहीं, कहीं कहीं त्रिविम समावयवता तो नहीं लग रही है यार। जरा देखो ध्यान से, तुम ये चार उत्पाद तो बना के आए, बहुत बढ़िया, लेकिन तुमने एक कॉन्सेप्ट छोड़ दिया, प्रकाशिक समावयवता। क्या? प्रकाशिक समावयवता, जिसके बिना यहां पर आप इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते। अरे बालक ध्यान से देख, ध्यान से देख, मेरी आंखों से देख, या इस अणु में देखो कहीं किरेल कार्बन है। अगर उत्पाद के दौरान कोई कार्बन किरेल हो जाए तो वह यौगिक प्रकाशिक समावयवता दर्शाता है, अर्थात अपना दर्पण प्रतिबिंब भी बनाता है। तो वहां एक नहीं दो है वो। देखो ध्यान से, इस यौगिक में यह वाला कार्बन किरेल है, कैसे? इस कार्बन से एक H जुड़ा हुआ है, हाँ, एक सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, हाँ, एक C H two C L जुड़ा हुआ है, हाँ, एक C H two C H three जुड़ा हुआ है। क्या चारों समूह अलग अलग है? हाँ, ये किरेल है, प्लस इसका दर्पण प्रतिबिंब भी आएगा, इसका दर्पण प्रतिबिंब भी बनेगा, तो ये एक नहीं दो है, हाँ है ना? ओके, अब इसमें देखो, क्या इसमें कोई कार्बन किरेल है? इस कार्बन से दो सी एच थ्री जुड़े हुए नहीं है। इस वाले पे देखो ऊपर C L H C H three और ये एक अलग, ये भी किरेल है, तो प्लस इसका भी दर्पण प्रतिबिंब आएगा, हाँ है ना? अब जरा देखो ध्यान से यहां पर, हाँ यही NEET है। अब यहां पर देखो दोनों मेथिल है, ये किरेल नहीं है, यहां पर दोनों सी एच थ्री, ये भी किरेल नहीं है, तो टोटल चार नहीं, इसके छह उत्पाद बनेंगे, दो दो एक एक, टोटल यहां पर six compounds are formed in this reaction. क्या मेरी बात समझ में आ गई क्या यार? यहां पर so correct answer should be option number C. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। चमका या नहीं चमका? चमक गया हो तो बढ़िया बात, नहीं चमका हो तो और बढ़िया बात। ओके, अब अगली बात, एल्कीनों से कैसे बनाते हैं? एल्कीनों से कैसे बनाते हैं? एल्कीन के ऊपर एच एक्स के भी क्रिया करा दो। अरे हाइड्रोकार्बन चैप्टर में भी पढ़ा होगा तुमने तो ये। हाँ जी, एल्कीनों से, तो एल्कीनों से इसमें पहला एच एक्स के साथ क्रिया, HX के साथ क्रिया, पढ़ा होगा ना मार्कोनिकोफ नियम, एंटी मार्कोनिकोफ नियम, ठीक है। यहां पर ये एक एल्कीन है, इसके ऊपर HX का योग करवाना है, तो किसी एक पर H जोड़ दो, किसी एक पर X जोड़ दो। देखो एल्कीन के पास क्या है, हमारे पास पाई बंध है, तुम्हारे पास क्या है, हमारे पास एक धनायन है, एक ऋणायन है। तो पाई बंध को देखो ध्यान से, आपने मार्कोनिकोफ का नियम पढ़ा होगा, अमीर का बेटा अमीर, ओके। तो यार अगर HX है, HCl, HBr, HI कोई भी है, तो यहां पर होता क्या है, यह पाईबंद टूटता है, किसी एक पर चला जाएगा। मान लो मैंने ये पाईबंद इधर भेज दिया तो यहां ऋणावेश आ गया, तो धनावेश यहां जुड़ जाएगा, हेलोजन यहां जुड़ जाएगा, यहां जुड़ गया बेटा H, यहां जुड़ जाएगा X। नॉर्मल केस, ठीक है, ये नॉर्मल केस होता है। मार्कोनिकोफ का नियम लगता है। मार्कोनिकोफ नियम यह कहता है कि भैया H वहां जुड़ता है जहां पहले से ही ज्यादा हाइड्रोजन होता है। उदाहरण के लिए देखो ध्यान से, अगर यह अभिक्रिया मेरे को दी गई, मेरे से बोला गया कि इसमें HBr का योग करवाया गया है CCl4 विलायक, ये विलायक है, तो आपसे पूछा गया है क्या उत्पाद बनेगा। मैंने देखा ये एल्कीन है, एल्कीन देखते ही मेरे दिमाग में ख्याल आया HBr दे रखा है, परंतु CCl4 विलायक परोक्साइड नहीं दे रखा है, तो मार्कोनिक लगेगा। तो मार्कोनिक में ये H plus Br minus, अमीर का बेटा अमीर, H कहाँ जुड़ेगा, जहां पहले से ही ज्यादा हाइड्रोजन है, और Br कहाँ जुड़ेगा, जहां कुछ भी नहीं है या कम हाइड्रोजन है। यहां जुड़ जाएगा Br, ये CH3, यह H और ये CH3 हो जाएगा। क्या ये बनेगा, क्या ये बनेगा? अरे यार तुम्हारा रिवीजन चल रहा है, तुमने कितनी बार पढ़ा होगा ये, अब तो कर सकते हो ना तुम यहां पर सही तरीके से। यह पाईबंद इधर गया, यहां ऋणावेश आया, H यहां जुड़ गया, यहां धनावेश बना होगा तो Br माइनस यहां अटैक करेगा ना लल्ला। अरे पेपर में तुमको करना है, मैं नहीं आऊंगा, ये सर आएगा तुम्हारे वहां पे पेपर में काम, मैं सर काम नहीं आऊंगा। हाँ जी, अगला यही क्वेश्चन कुछ अचित परिचित रूप में दे रखा हो, यहां पर तुम्हें जैसे कि HI का योग करवाना हो, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, ये भी तो एल्कीन है, HI दे रखा है, कैसे करेंगे सर? देखो ध्यान से, ये कार्बन है जी, ये भी कार्बन है, यहाँ H है, यहाँ H है ही नहीं, तो अमीर इन दोनों में से ज्यादा अमीर कौन है, ये वाला, अरे जिसके पास H है। तो पाई बंद इधर गया होगा, यहां ऋणावेश आएगा तो H plus यहां जुड़ेगा और ऋणावेश यहां जुड़ेगा, तो यह बन जाएगा चमका के नहीं चमका? सर बोर्ड के लिए है क्या? अरे बोर्ड वाले भी देख सकते हैं बेटा, रिवीजन तो कर सकते हो ना। तो आपको थोड़ा दिमाग लगाना है, अच्छे चीजों को देखना है तो हो जाएगा। ओके, तो एच एक्स के साथ योग हो सकता है क्या? अब अगर यहां पर थोड़ा सा परोक्साइड वाला केस देख लिया जाए, परोक्साइड प्रभाव, परोक्साइड प्रभाव देख लिया जाए, ये केवल और केवल एच बी आर के साथ ही लगता है, ध्यान रखना, ठीक है। पता है ना तुम्हें, पता होगा तुम्हें तो यार, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन करते हैं। अगर परोक्साइड एच बी आर का योग करवाया जाए, लेकिन किसकी उपस्थिति में? किसी परोक्साइड की उपस्थिति में, तो क्या होता है? अब अमीर का बेटा अमीर नहीं बनेगा, H वहां जुड़ेगा, पाईबंद टूटेगा। देखो ये वाला पाईबंद टूटेगा, किसी एक पर H जुड़ेगा, किसी एक पर Br जुड़ेगा। तो अब देखो परोक्साइड की उपस्थिति में एंटी मार्कोनिकॉफ नियम लगता है, मतलब H उस कार्बन से जुड़ेगा जहां कम हाइड्रोजन है और Br वहां जुड़ेगा जहां ज्यादा हाइड्रोजन है। तो यहां पर आपको ये बन जाएगा, यहां H जुड़ेगा, यहां जुड़ेगा Br। केवल ये इसी में लगता है, ध्यान रखिएगा। और अगर यही अभिक्रिया बच्चे इसकी मैंने HCl के साथ करवा दी परोक्साइड की उपस्थिति में, तो कोई फर्क पड़ेगा क्या परोक्साइड का? नहीं पड़ेगा गुरुजी, यहां तो मार्कोनिक का नियम ही लगेगा। अमीर का बेटा अमीर, केवल वो उसी में लगता है, बाकियों में नहीं लगता है, ठीक है। HCl हो, HI हो, उनके साथ नहीं लगता है, वो उन्हीं के साथ लगता है। बोलो ना यार, वो उन्हीं के साथ, वो Br के साथ ही लगता है, हर कोई के साथ नहीं लगता। तुम्हारा मन चला कि तुमने HI देखा और परोक्साइड देखा, अरे सर ने बोला था परोक्साइड प्रभाव है, यहां नहीं लगेगा, यहां तो अमीर का बेटा अमीर ही बनेगा, आयोडीन यहीं जुड़ेगा। क्लियर हुआ क्या? समझ में आया क्या? केवल और केवल HBr के साथ ही यह प्रभाव देखा जाता है, HI, HCl, HBr, H, HI, HCl के साथ नहीं, ठीक है। हाँ जी, थोड़ा कम समझ में आ रहा है बेटा, तो फिर पूरे साल भर क्या करा? अभी समझने का टाइम नहीं है, अभी तो रिवीजन करने का टाइम है, ठीक है। पूरे साल भर क्या किया तुमने? ट्वेल्थ खत्म हो गई तुम्हारी, ओके जी। तो अब तो रिविज, रिवीजन करो ना तुम। अब तो जिन बच्चों को अगर ये चीजें थोड़ी बहुत आती है ना, थोड़ी बहुत भी आती है ना बेटा कि यार मैंने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है, क्लिक कर जाएगा उनको, ओके। तो आप आराम से इन चीजों को बढ़िया से निपटा दोगे। क्लियर हो गया बच्चे? हाँ, अब आगे बढ़े क्या? अब आगे बढ़े क्या? बोलो।
हाँ जी, तो क्लियर हो गया बच्चे, आता है तेरे को, बहुत बढ़िया यार। तो आप ऐसे HX का योग करवा सकते हो, HX का योग करवा के भी क्या बना सकते हो आप, एल्किल हैलाइड बना सकते हो। और दूसरी बात, इसी एल्कीन पर ये A, अब इसी एल्कीन पर B, X2 का योग द्वारा, S X2 के योग के द्वारा वही एल्कीन ली, ली गुरुजी, एल्कीन के ऊपर X2 का योग करवा दिया, करवा दिया, वही CCl4 विलायक वगैरह ले लो। तो क्या करना है, क्या करना है, यह पाई बंध को तोड़ना है, पाई बंध को तोड़ना है। वो तो यहां भी तोड़ा था, हाँ, एक पर H जोड़ा था, एक पर X जोड़ा था, हाँ, अब यहां दोनों क्या है, X X से, एक पर इसको जोड़ दे, एक पर इसको जोड़ दे, डाई हेलाइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, डाई हेलाइड, डाई हेलाइड, विस डाई हेलाइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटे, विस डाई हेलाइड बन जाएगा। समझ में आया क्या? ओके। और यहां अगर अगर हम बात करें जैसे कि Br2, Br2 के साथ क्रिया, देखो एक छोटा सा मैं पॉइंट बताता हूं। ब्रोमीन, ब्रोमीन गैस लाल भूरे रंग की होती है बेटा। जैसे कि देखो ध्यान से, ये मेरे पास एक परख नली है, इस परख नली में ये ब्रोमीन है जो कैसी होती है, भूरे कलर की, लाल भूरे रंग की। ये ब्रोमीन कैसी होती है बेटा, लाल भूरी, Br2 होती है। जैसे मैं इस यौगिक की किसी एल्कीन के साथ अभिक्रिया करवाता हूं ना, जैसे मैंने ले लिया बेटा यहां पर एथीन, इसकी अभिक्रिया करा दी Br2 के साथ, तो होएगा क्या, Br Br जुड़ जाएगा, यहां पे एकल बंध होएगा, एक Br यहां जुड़ेगा, एक Br यहां जुड़ेगा। तो यार हमने क्या देखा, जैसे ही मैंने एथीन के ऊपर ब्रोमीन गैस प्रवाहित करी तो यार रंगहीन हो गई, जिससे मेरे को इस बात का पता चला कि इसमें द्विबंध है, असंतृप्तता है। यह एथीन है, एक असंतृप्त यौगिक है, असंतृप्त यौगिक है। तो इसकी संतृप्तता का हम पता लगा सकते हैं, क्योंकि ब्रोमीन लाल भूरे रंग की होती है, जैसे मैंने इसके साथ अभिक्रिया करवाई वो रंगहीन हो गई। पता चल गया ना कि यार पहले तो ये ऐसी थी, जैसे इसमें मिलाया कलर गायब, मतलब ऐसा यौगिक है जो असंतृप्त है, उसमें या तो डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है। तो ध्यान रखिएगा। ओके, यहां पर इसको असंतृप्तता का परीक्षण, असंतृप्तता का परीक्षण करने के लिए भी प्रयुक्त किया जाता है। ओके, असंतृप्तता का परीक्षण करने के लिए भी प्रयुक्त किया जाता है ब्रोमीन के साथ। ये तो नॉर्मल अभिक्रिया है, ब्रोमीन भूरे रंग की होती है, बस रंगहीन हो जाती है, बस। क्लियर हो गया। तो आप आराम से यहां पर एच एक्स का योग, एच एक्स टू का योग, कुछ का भी योग करवा के बना सकते हो। अगला देखो, हेलोजन विनिमय अभिक्रिया, हेलोजन विनिमय अभिक्रिया, अरे हेलोजन विनिमय अभिक्रिया। अच्छा, आज आपका Chemistry का पेपर था, कैसा रहा बेटा? Chemistry का पेपर कैसा रहा बच्चे? हाँ जी, हेलोजन विनिमय द्वारा। अब इसमें दो अभिक्रिया आती है, पहला फिनकेलस्टीन अभिक्रिया, फिनकेलस्टीन अभिक्रिया, हाँ जी, फिनकेलस्टीन अभिक्रिया। हाँ जी बिल्कुल करता हूं बेटा, नो मंडे योगेश, बिल्कुल करता हूं जी। हाँ जी, तो अगर अपन बात करें यहां पर फिनकेलस्टीन अभिक्रिया, ये क्या होता है? ओके, हाँ जी बिल्कुल बेटा जी, रिवीजन तो एनसीईआरटी से कर लेना चाहिए। हाँ, अगर अपन बात करें फिनकेलस्टीन अभिक्रिया, यह क्या होती है? फिनकेलस्टीन अभिक्रिया क्या होती है? जब एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड की अभिक्रिया सोडियम आयोडाइड के साथ करवाई जाती है एसीटोन की उपस्थिति में, हाँ है ना? ओके, जब एल्किल क्लोराइड या एल्किल ब्रोमाइड की अभिक्रिया सोडियम आयोडाइड के साथ करवाते हैं, किसके साथ करवाते हैं? सोडियम आयोडाइड के साथ करवाते हैं, किसकी उपस्थिति में? एसीटोन की उपस्थिति में। किसकी उपस्थिति में? एसीटोन की उपस्थिति में। ये शब्द सुनो, हेलोजन विनिमय, हेलोजनों का एक्सचेंज हो जाएगा। यहां का हेलोजन यहां, यहां का हेलोजन यहां, यहां का हेलोजन यहां, यहां का हेलोजन यहां, विनिमय हो गया ना, एक्सचेंज हो गया। तो आर आई बन गया, ये एन ए सी एल अलग हो गया। ओके, यहां आर बी आर बन गया, ये सॉरी आर आई बन गया और एन ए बी आर अलग हो गया। यहां क्या बन गया? आर आई बन गया और ये एन ए बी आर बन गया। दोनों में क्या बन गया? अरे अभी तो शुरुआत ही हुई है बेटा, आदर्श शर्मा अभी से थक गए क्या? चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं मेरे को, मैं तो पढ़ाऊंगा। एल्किल आयोडाइड बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा? एल्किल आयोडाइड बन जाएगा। ओके, तो आप आराम से एल्किल आयोडाइड बना सकते हो, एक्सचेंज करवा करके एल्किल आयोडाइड बना दोगे, आराम से कर सकते हो बाबू, अच्छे से अगर आपने पढ़ रखा है तो।
ओके, तो यहां पर आराम से एल्किल आयोडाइड, ये फिनकेलस्टीन अभिक्रिया होती है। ओके, हाँ जी, अगर हम बात करें यार दूसरी अभिक्रिया स्वार्ट अभिक्रिया, दूसरी अभिक्रिया स्वार्ट अभिक्रिया, स्वार्ट अभिक्रिया क्या होती है? जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया, जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया फ्लोरीन के यौगिकों जैसे कि AgF के साथ या HgCl2 के साथ, HgF2 के साथ, Hg2F2 के साथ, उनके साथ करवाई जाती है, तो जस्ट एक्सचेंज करवा दो, फ्लोरीन यहां आएगा, हेलोजन वहां जाएगा, ये RF बन जाएगा और यहां से AgX जो भी है वो अवक्षेपित हो जाएगा, ये बन जाएगा आपका एल्किल फ्लोराइड, एल्किल फ्लोराइड। तो क्या बन गया आपका? ये सारी की सारी वही अभिक्रियाएं हैं जिनसे आप हेलो एल्केन बना सकते हो, एल्कोहल के साथ, एल्केन के हेलोजनीकरण के द्वारा, एल्केन के ऊपर HX की अभिक्रिया या X2 की अभिक्रिया, या फिर ये हेलोजन विनिमय अभिक्रिया, या हेलोजन विनिमय अभिक्रिया, या हेलोजन विनिमय अभिक्रिया। तो यह सारी चीजें आप अच्छे से डिस्कस करो, बढ़िया से इनको रिवाइज करो, सब अच्छे से क्लियर हो जाएगी। जैसे कि देखो ध्यान से यहां पर ये दो क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रत्येक अभिक्रिया के मुख्य हेलो उत्पादों की संरचना बनाओ। हाँ जी, अरे आदर्श शर्मा जी बेटा जी आपको जाना है, जा सकते हो, ये चैप्टर जब तक खत्म होएगा तब तक ये क्लास चलेगी। हाँ जी, इनकी संरचना बनाओ। हाँ बताओ जी, बताओ, बताइए, ये दो यौगिक दे रखे हैं, इनकी संरचनाएं क्या होएगी? यार OH दे रखा है, SOCl2 दे रखा है, डार्जन अभिक्रिया। अरे हाँ या ना, क्या अभिक्रिया? डार्जन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? डार्जन। टार्जन नहीं है बेटा, डार्जन। तो डार्जन में क्या होता है? Cl हटाओ, OH लगाओ, X, ये बन जाएगा सर उत्पाद। समझ में आया क्या बन जाएगा? ये उत्पाद बन जाएगा मोनो हेलो एल्केन, एक हेलोजन जोड़ दिया। अब यहां पर जरा देखो ध्यान से, ये वाला क्वेश्चन करके बताओगे बेटा, देखो ध्यान से, यहां पर मैं इसको थोड़ा नीचे लिख देता हूं, ये बेंजीन है, यहां NO2 जुड़ा हुआ है, ठीक है, यहां पर जुड़ा हुआ है CH2Cl3, okay, इसका हेलोजनीकरण करवाया गया, जैसे कि ब्रोमीन के साथ अभिक्रिया, उष्मा दे रखी है, पराबैंगनी प्रकाश मतलब सनलाइट दे रखी है, ओके। तो यार यहां पर क्या बनेगा? ये एक बेहतरीन क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। तो यार यहां पर कैसे अभिक्रिया होगी? देखो जी भाई, क्या यार ये हेलोजनीकरण है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में? तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हेलोजनीकरण में एल्केन भाग लेता है, एल्केन का हेलोजनीकरण होता है। तो यार ये तो बेंजीन है, इसमें तो डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड है, क्या यार यहां पर एकल बंध है?
ओके, तो यहां पर हेलोजनीकरण होएगा। और हेलोजनीकरण बेटा जब बेंजीन से जुड़े हुए कार्बन पर देखा जाता है तो यार वो हेलोजनीकरण होता है इस कार्बन पर, इस कार्बन पर। यहां से ब्रोमीन, यहां से हाइड्रोजन हटेगा, ब्रोमीन जुड़ेगा। यहां पर क्या होएगा, हाइड्रोजन हटेगा और यहां पे जुड़ेगा ब्रोमीन। कितने, एक, क्योंकि हमसे पूछ रहा है मोनोहेलो उत्पाद, तो एक ही जोड़ना है, एक एच को हटा दो, ये NO2 जैसा का जैसा, ठीक है, और एक एच यहां से अलग और एक Br यहां से अलग, HBr अलग, सह उत्पाद ये बन जाएगा तुम्हारा। ओके, क्लियर हो गया। तो इस तरीके से आप बढ़िया सारी चीजें क्लियर कर सकते हो। तो बेंजीन की यहां पर जो जुड़ा हुआ ऊपर CH2 है वहां पर जाकर के ब्रोमीनीकरण होएगा, क्योंकि एल्किल समूह का होता है, इसमें यह होता है मुक्त मूलक प्रतिस्थापन अभिक्रिया के द्वारा मुक्त मूलक बनता है। वहां पर बेंजीन के ऊपर जो कार्बन है उस पर मुक्त मूलक ज्यादा स्थायी होता है, इस वजह से यहां पर ब्रोमीनीकरण होता है, न कि पीछे वाले पर। क्लियर हो गया बच्चे? अब आगे बढ़ते हैं, ये क्लियर हो गया। अब यहां पर एक क्वेश्चन है, अगली चीज, अगला आता है इनका भौतिक गुण। अगले आते हैं इनके भौतिक गुण कि यार हेलो एल्केनों के भौतिक गुण क्या होते हैं, हेलो एल्केनों के भौतिक गुण के बारे में क्या होते हैं। तो देखो ध्यान से, हेलो एल्केन के भौतिक गुण, भाई इनके गलनांक क्या होते हैं, क्वथनांक सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा इसमें क्वथनांक। ओके, उसी पर क्वेश्चन आते हैं, बाकी सब फर्जी है। देखो शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइड रंगहीन होते हैं, ये कलरलेस होते हैं, ठीक है, परंतु ब्रोमाइड और आयोडाइड प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगीन हो जाते हैं। जैसे इनको खुले में रखते हैं तो सनलाइट आती है तो ये लाइट एब्जॉर्ब करते हैं, ओके, और ऊर्जा मिलती है। ऊर्जा मिलने से क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होते हैं, फिर नीचे आते हैं, ऊपर जाते हैं, नीचे आते हैं, ऊपर जाते हैं। इलेक्ट्रॉनों का एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन होता है, उससे क्या होता है, ये रंग दिखाते हैं, ठीक है। आपने पढ़ा होगा ना कि जब इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करते हैं तो निम्न से उच्च में जाते हैं, फिर ऊपर से नीचे आते हैं तो ऊर्जा मुक्त करते हैं, वही ऊर्जा आपको रंग के रूप में दिखाई देती है, फोटोन निकलता है, याद हो तो, तो ये रंगीन हो जाते हैं। अनेक वाष्पशील हैलाइड युक्त यौगिक सुगंधमय होते हैं। ये बेसिक सी बात है इनके बारे में, ये बेसिक सी बात है। ये सारी सारी चीजें आपको ध्यान में होनी चाहिए कि यार इनके बारे में कुछ बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन। अब जरा देखो ध्यान से, अब जरा देखो ध्यान से, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनका क्वथनांक। क्वथनांक, क्वथनांक को बोला जाता है बॉइलिंग पॉइंट, शॉर्ट में बीपी। तो देखो जी ध्यान से, सबसे पहली बात क्वथनांक पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं बेटा। क्वथनांक उसका ज्यादा होता है यार जिसका अणुभार ज्यादा होता है, जिसका अणुभार ज्यादा होता है। जैसे कि अगर मैं बात करूं बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करने की, अगर मेरे को चार अलग अलग एल्किल हेलाइड दे रखे हैं, जैसे कि एल्किल फ्लोराइड दे रखा है, एल्किल क्लोराइड दे रखा है, एल्किल ब्रोमाइड दे रखा है, एल्किल आयोडाइड दे रखा है। एल्किल समूह फिक्स है, एल्किल समूह फिक्स है, ओके, बस केवल हेलोजन बदल रहा है, तो जो ज्यादा भारी होगा उसका अणुभार ज्यादा होएगा। ओके, इस तरीके से आप अच्छे से इनको कर पाओगे। क्लियर है बच्चे? अरे बोलो ना यार, इस तरीके से क्या आप इसको अच्छे से कर पाओगे? बोलो हाँ या ना? ओके, इस तरीके से आप इसको अच्छे से कर पाओगे, सारी चीजें बढ़िया से कर लोगे। हाँ, आर आई ज्यादा भारी है तो उसका गलनांक, उसका क्वथनांक ज्यादा होएगा। ओके, या इसी प्रकार से अगर हम बात करें जैसे कि ये एथिल क्लोराइड, यहां पे लिखा हो बेटा आपके पास ब्रोमा, यहां पे लिखा हो प्रोपिल, यहां पे लिखा हो आपके पास ब्यूटिल क्लोराइड। तो यार जो ज्यादा भारी होगा उसका क्या होगा? जो ज्यादा भारी होगा उसका क्वथनांक ज्यादा होएगा। अगली बात, समावयवियों के अंदर, समावयवियों के अंदर ये वाली चीजें समझ में आई, जो जितना भारी होगा उसका क्वथनांक ज्यादा होगा, उस कॉन्सेप्ट से ये क्वेश्चन हुआ। अब देखो ध्यान से, यदि समावयवी दे रखे हो बेटा तो कैसे करना होता है? समावयवियों में, समावयवियों में, अरे समझ में आया बेटा आप सभी को? बोलो यार, हाँ या ना? समावयवियों में तो जाइए बेटा जी, विराज जी आप जाइए ना, आप ऑफलाइन में पढ़िए ना बेटा, क्यों यार यहाँ पर आप सस्ता कोर्स खरीद रहे हैं? ठीक है, ओके, आप आराम से ऑफलाइन में पढ़िए बच्चे। ओके, समावयवियों में अगर हम बात करें समावयवियों में, तो समावयवियों में क्या होता है बच्चे? वुड्स फिटिग अभिक्रिया अपन पढ़ेंगे बच्चे। हाँ ओके, समावयवियों में अगर हम बात करें तो यार देखो बॉइलिंग पॉइंट अणुभार के तो समानुपाती होता है, ओके, और साथ के साथ इस बात के भी समानुपाती होता है कि जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्यादा हो, पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्यादा हो, जो जितना फैला होगा ना, जो जितना फैला होगा बेटा उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होएगा। ठीक है, जो जितना फैला होएगा उसका बॉइलिंग पॉइंट उतना ज्यादा रहेगा, हाँ या ना? ओके, बॉइलिंग पॉइंट अणुभार के समानुपाती, पृष्ठीय क्षेत्रफल के समानुपाती, परंतु साथ के साथ शाखाओं के व्युत्क्रमानुपाती होता है। शाखाओं की संख्या बढ़ने पर घटता जाता है, शाखाओं की संख्या के व्युत्क्रमानुपाती होता जाता है।
क्योंकि शाखाएं बढ़ने से क्या होता है, दो परतों के बीच में गैप बढ़ जाता है। जैसे कि मान लो एक एल्किल हैलाइड ऐसा है, बिल्कुल सरल सा सीधा सा, तो दूसरा उस दूसरी परत उसके साथ आराम से सटी रहेगी, तो इनके बीच में आकर्षण मजबूत रहेगा। लेकिन मान लो अगर शाखाएं हैं बेटा, तो शाखाएं होने की वजह से इनके बीच में गैप आ जाएगा, गैप आ जाएगा तो दो परतों के बीच में आकर्षण उतना इफेक्टिव नहीं रह पाएगा। ओके, तो इफेक्टिव नहीं होगा तो यार वो आसानी से टूट जाएगा। तो देखो जी ध्यान से, यहां पर बॉइलिंग पॉइंट, बीपी का क्रम बताओ। हाँ जी, अगर हम बात करें यहां पर मेरे को तीन कंपाउंड दे रखे हैं, एक दे रखा है जी मेरे को यहां पर C H three, C H two, C H two, C H two, C L, एक ये दे रखा है बच्चे, एक दे रखा है मेरे को यहां पर C H three, C H, C H two, C L, एक ये दे रखा है और एक दे रखा है बच्चे ये। तो तीनों कंपाउंड हमने देखे, एक दो तीन, देखोगे तो तीनों के तीनों समावयवी है, तीनों के अणुसूत्र एक जैसे ही है, सेम सेम है, तीनों की अणुसूत्र एक जैसे, एक दो तीन तीनों सेम अणुसूत्र वाले हैं, अणुभार भी समान है। तो फिर कैसे देखें, जो जितना सीधा होगा, जो जितना सीधा होगा, जो जितना सीधा होगा, क्लियर हो गया बेटा सेल्फ मोटिवेशन, जो जितना सीधा होगा उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्यादा रहेगा, फैला हुआ है। अब यहां पे एक शाखा निकल गई, इसमें देखो ध्यान से अगल बगल में दो शाखाएं निकल गई, तो फिर क्या होगा, गैप आ जाएगा दो परतों के बीच में, तो फिर क्वथनांक घट जाएगा। तो यहां पर सही आंसर होएगा इसका ये, जो सीधा रहेगा ज्यादा उसका क्वथनांक ज्यादा होगा। तो क्वथनांक पर क्वेश्चन आता है बेटे। अब अगला जैसे कि यहां पर क्वेश्चन करते हैं अपन क्वथनांक के ऊपर, जैसे कि निम्नलिखित यौगिकों को क्वथनांकों के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करो। निम्नलिखित के, निम्नलिखित के, निम्नलिखित जो यौगिक है इनके क्वथनांकों के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करो। जैसे कि देखो ध्यान से ऑप्शन नंबर एक, ब्रोमोमीथेन C H three B R होता है। ब्रोमोफोम, क्या आप जानते हैं बेटा ब्रोमोफोम क्या होता है? C H B R three होता है ब्रोमोफोम। क्लोरोमीथेन क्या होता है? C H three C L. Dibromomethane क्या होता है? दो ब्रोमीन जोड़ने हैं, ये हो गया। यह चार यौगिक मेरे को दे रखे हैं, आपसे पूछा गया है इनका क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट।
तो यार जो भारी होगा उसका क्वथनांक ज्यादा होगा। अगर मैं देखूं इसमें ब्रोमीन, इसमें ब्रोमीन, इसमें क्लोरीन, उसमें ब्रोमीन, तो ब्रोमीन ज्यादा भारी होता है। जितने ब्रोमीन ज्यादा भारी, क्लोरीन हल्का, तो सबसे हल्का होगा C S three C L, तो इसका क्वथनांक कम। फिर इससे ज्यादा एक बी आर वाले का, फिर इससे ज्यादा दो बी आर वाले का, फिर सबसे ज्यादा यहां पर तीन बी आर वाले का। तो जो जितना भारी उसका क्वथनांक भारी, ठीक है, ये हो गया। अगला देखो वन क्लोरोप्रोपेन, वन क्लोरोप्रोपेन, ये तीन कार्बन, ये लगा दिया C L, one chloropropane. Isopropyl, isopropyl, ये आइसोप्रोपिल बना दिया बेटा। वन क्लोरोब्यूटेन, ये चार कार्बन और यहां पे लगा दिया सीएल, वन क्लोरोब्यूटेन। तो देखो ध्यान से, यहां पर सीधी चेन है, यहां पर देखो एक शाखा निकल गई और यहां पर ज्यादा, यहां तो कार्बन भी ज्यादा है, इसमें भी तीन कार्बन, इसमें भी तीन कार्बन, एक सीएल, एक सीएल, यहां चार कार्बन। तो सबसे ज्यादा अगर मैं इसको बोलूं ए, यह बी, यह सी, तो बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा बेटा सी का, क्योंकि अणुभार ज्यादा है। अब ए और बी में यह दो नंबर पर जुड़ रहा है, ये एक नंबर पर, ये सीधा है, तो फिर आएगा बेटा एक, फिर आएगा ए, फिर सबसे लास्ट में आएगा बी। तो इस तरीके से आप इनको हल कर सकते हो। पक्की बात, अच्छे से यहां पर, हाँ बी ए सी बढ़ते हुए क्रम में अगर अपन बोले तो बी ए सी, घटते हुए क्रम में सी ए बी। ओके, अगला, अब अगला, अगली चीजें हैं बेटा जी यहां पर यार हेलो एल्केनों की अभिक्रियाएं। अगला टॉपिक आता है हेलो एल्केनों की अभिक्रियाएं, जिसका आप सब कर रहे थे बेसब्री से इंतजार, पेश है आपके सामने हेलो एल्केनों की नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। हाँ जी, ओके, कैसे होती है प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं? हाँ या ना? ओके, क्लियर हुआ। तो अब जरा देखो ध्यान से, यहां पर हम देखेंगे बेटा प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, one of the most important topic of this chapter. तो अगर हम बात करें प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, तो प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं क्या होती है यार? ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें यह एक एल्किल हैलाइड है, तो हमें पता है कि यार हेलोजन पे तो वैसे ऋणावेश होता है, ये तो वैसे ही चाहता है कि मेरे को ये इलेक्ट्रॉन दे देना यार, इसकी तो नजर है इन इलेक्ट्रॉनों पर, होता है ना। जैसे कि आपने कोई काम किया और पड़ोसी वाला उस पर ध्यान लगा के बैठा हुआ है कि यार बस ये मेरे को मिल जाए किसी भी तरीके से, तो इसकी तो नजर ही नहीं इलेक्ट्रॉनों पर, कभी मौका मिलेगा ये लेके भाग जाएगा, ये निकलने वाला समूह है, कभी भी निकल जाएगा ये, ठीक है, ओके। तो जरा देखो ध्यान से, एल्किल हैलाइडों में हेलोजन जो होता है वो लिविंग ग्रुप होता है, निकलने वाला समूह होता है, ठीक। तो जब इस यौगिक की अभिक्रिया किसी नाभिक स्नेही के साथ करवाई जाती है। यह है आक्रमणकारी नाभिक स्नेही, आक्रमणकारी नाभिक स्नेही, आक्रमणकारी नाभिक स्नेही। तो होता क्या है, नाभिक स्नेही की उपस्थिति में होता क्या है भैया, यहां से हेलोजन निकलता है और नाभिक स्नेही आता है, तो यहां पर इस तरीके से प्रतिस्थापन हो गया, X माइनस गया और आपका Nu माइनस आ गया, एक्सचेंज, इसको निकलना पड़ा, फिर ये आ गया। जैसे कि आप घर से निकले और चोर घुस गए, ठीक है, ये निकला और ये पीछे जाके आधम का, ठीक, यहां पर ये बन गया आपका उत्पाद और ये है आपका निकलने वाला समूह। X माइनस क्या है बेटा, निकलने वाला समूह, इसको बोलते हैं लिविंग ग्रुप। ये है आपका निकलने वाला समूह, निष्कासित समूह, निकलने वाला समूह। हाँ है ना, क्लियर हुआ? जब अपने ही साथ में नहीं रहे तो फिर दूसरे से मदद मांगनी पड़ेगी कि नहीं मांगनी पड़ेगी? बोलो ना। जब ये चला गया तो भैया कोई तो सहारा बना, फिर हमें इनसे मदद लेनी पड़ी। ये लिविंग ग्रुप, ये निकल गया, इलेक्ट्रॉन लेके चला गया मेरा, हाँ? फिर नाभिक स्नेही ने आके मेरी मदद करी। ओके, तो यार यहां पर इस तरीके से ये अभिक्रिया होती है। लेकिन ये अभिक्रिया कैसे होती है, कितने तरीके से हो सकती है, इसकी क्रियाविधि क्या होती है, ये दो तरीके से हो सकती है। उपरोक्त अभिक्रिया, उपरोक्त अभिक्रिया दो प्रकार से, दो प्रकार की क्रिया विधियों द्वारा संपन्न हो सकती है, संपन्न हो सकती है। दो तरह का यहां पर क्या लगता है, मैकेनिज्म लगता है। पहला SN1, दूसरा SN2। अब्दुल कादिर बेटा आज अपन क्या कर रहे हैं, वन शॉट कर रहे हैं, तो वन शॉट में यार मैं चैप्टर समाप्ति कर सकता हूं ना पहले तो, ठीक है, फिर करेंगे अपन। हाँ जी, तो जरा देखो ध्यान से, पहली है SN1, पहली है SN1। पूरा नाम सुनो इसका, वन का मतलब यूनिमोलिक्यूलर, यूनिमोलिक्यूलर। एन से बनता है न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफिलिक। ओके, एस से बनता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। हिंदी में क्या बोलते हैं, एक अणुक या एकाणुक नाभिक स्नेही या नाभिक रागी, एक ही बात है बेटा, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया।
तो देखो ध्यान से यार, ये एस एन वन समझ में आया, एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, एस एन वन को समझो, एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन। तो जरा देखो ध्यान से यार, ये S N one S N two कैसे होती है? तो देखो ध्यान से, यह दो पदों में होती है, यह दो पदों में होती है। कैसे होती है? फर्स्ट स्टेप, प्रथम पद में क्या होता है सर कि ना, फर्स्ट स्टेप, प्रथम पद में क्या होता है कि सर ये हेलोजन ना निकल जाता है, यह हेलोजन ना इस बंध के दोनों इलेक्ट्रॉन लेके चला जाता है। क्लियर हो गया, दोनों इलेक्ट्रॉन लेके चला जाएगा। यार अभी देखो कार्बन के पास चार बंध है, अष्टक पूरा है, जैसे ही दोनों इलेक्ट्रॉन चले गए ये बेचारा क्या हो गया, गरीब हो गया, धनावेशित हो गया, और X minus यहां से लीव कर गया। तो क्या कार्बन पर धनावेश बन गया? इस धनावेशित स्पीशीज को बोलते हैं कार्ब धनायन, कार्ब धनायन, जो कि अभिक्रिया के बीच में बनने वाला मध्यवर्ती है। ये क्या है? मध्यवर्ती। ये क्या है? मध्यवर्ती। क्लियर है? ये बन गया कार्ब धनायन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कार्बोकेटायन। क्या बोलते हैं? कार्बोकेटायन, कार्ब धनायन बन गया। अब जरा देखो ध्यान से कुछ छोटी छोटी चीजें जो मैं आपको यहां पे बताना चाहता हूं। जब हेलोजन निकलता है तो कार्ब धनायन बनता है, बन गया, ओके। तो यार यह पद धीमा होता है, यह पद कैसा होता है? धीमा पद होता है। धीमा पद मतलब स्लो। जैसे कि मान लो ये दो स्टेशन है, जयपुर और दिल्ली, इनके बीच में बहुत सारी ट्रेनें चलती है। एक चलती है नॉर्मल ट्रेन जो औसत स्पीड से चलती है, तो यार उसको यहां से यहां तक जाने में लगते हैं तीन घंटे, ओके। और एक चलती है सुपर फास्ट जो एक घंटे में पहुंचा देती है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि भाई जयपुर से दिल्ली जाने में ट्रेन कितना समय लेती है, कोई भी ट्रेन, तो वो क्या बताएगा? भाई औसत, भाई औसत जो डिस्टेंस टाइम लगता होगा वो बताएगा भाई तीन घंटे लगते हैं। मतलब जो स्लो है उसके हिसाब से वेग बताया ना, तेज भागने वाला तो कितना जल्दी भाग सकता है। तो यार जो धीमा पद होता है उसके ऊपर वेग डिपेंड करता है, तो यही होता है तुम्हारा वेग निर्धारक पद, वेग निर्धारक पद, धीमा पद। अच्छा अगली बात, यहां पर पहले ये कार्बन चारों के चारों बंद बना रहा था, यहां पे इसका अच्छा खासा संकरण था sp3, अब इसका एक हाथ टूट गया, अब तीन ही बंद रहे, अब यहां पे इसका संकरण क्या हो गया sp2, और sp2 में ज्यामिति कैसी होती है? समतल त्रिभुजीय, इसलिए मैंने आकृति इसकी ऐसी बनाई, समतल त्रिभुजीय।
ये समतल हो गया, ये प्लेन में आ गया। अब दूसरे पद में क्या होता है? सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में क्या होता है? नाभिक स्नेही का आक्रमण होता है इस बेचारे कार्ब धनायन पर, नाभिक स्नेही आता है। अब जरा देखो ध्यान से, यह कैसा है? समतल है। अब नाभिक स्नेही आ रहा है तो ऊपर से भी आ सकता है और नीचे से भी आ सकता है, मतलब तल के आगे और तल के पीछे दोनों दिशाओं से योग हो सकता है। आई बात समझ में? यह समतलीय आकृति है। Above the plane, below the plane, दोनों केस पॉसिबल है। तो अभी तो हम यहां पर नॉर्मली समझेंगे कि यार ये ऋणावेश है, ये इसकी मदद करने आया और इससे जुड़ गया, वापस से क्या बन गई? चतुष्फल की आकृति बन गई। समझ में आ गया? तो यह बन गया आपका उत्पाद, यह क्या बन गया आपका उत्पाद, और यह होता है फास्ट स्टेप, तीव्र पद होता है। ओके, तो यार उम्मीद है यहां तक कि आपको चीजें समझ में आई होगी। बहुत सरल है, बहुत ही बेसिक है, यही चीजें तुम्हारे काम आएगी। तो एस एन वन दो पदों में होती है, पहले पद में कार्ब धनायन बनता है, दूसरे पद में नाभिक स्नेह का योग होकर उत्पाद बन जाता है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब जरा देखो ध्यान से यहां पर आगे की बात। हाँ जी, हाँ, ये क्या होती है? Two step reaction, two step reaction. पहली बात तो ये दो पदों में होती है। दूसरी बात, मध्यवर्ती के रूप में क्या बनता है? मध्यवर्ती के रूप में कार्ब धनायन बनता है, कार्ब धनायन बनता है, कार्ब धनायन बनता है। और Chemistry में नारा है, Chemistry में नारा क्या है? Stable the intermediate, faster the reaction. जिस अभिक्रिया में मध्यवर्ती जितना ज्यादा स्थायी होता है वो अभिक्रिया उतनी तेजी से होती है। ओके, अतः अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर क्या बनने वाले कार्ब धनायन के स्थायित्व के ऊपर डिपेंड करती है? हाँ, कार्ब धनायन का स्थायित्व जितना ज्यादा होगा ना, यह अभिक्रिया उतनी तेजी से होगी। कार्ब धनायन का स्थायित्व जितना ज्यादा होता है बेटे, अभिक्रिया की दर उतनी ही फास्ट होती है। और अगर हम बात करें कार्ब धनायन कौन कौन ज्यादा स्थायी होते हैं, तो आमतौर पर हम जानते हैं कि थ्री डिग्री कार्ब धनायन ज्यादा स्थायी होता है टू डिग्री से, और टू डिग्री ज्यादा स्थायी होता है वन डिग्री से। सबसे स्थायी कम होता है मेथिल कार्ब धनायन। बोलो जी बोलो, हाँ या ना? अतः अगर मेरे से बोल दिया जाए कोई alkyl halide S N one alkyl halide, अतः एल्किल हैलाइड की SN1 के प्रति क्रियाशीलता, SN1 के प्रति क्रियाशीलता कि भाई कौन ज्यादा क्रियाशील होगा। तो अगर मैं बोलूं मेथिल हैलाइड, ये तो सबसे छोटा है, इससे ज्यादा क्रियाशील होगा कोई भी वन डिग्री एल्किल हैलाइड, फिर इससे ज्यादा कोई भी टू डिग्री एल्किल हैलाइड, फिर उससे ज्यादा थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड। तो SN1 में क्या होता है, थ्री डिग्री वाला सबसे ज्यादा क्रियाशील, मेथिल हैलाइड सबसे कम क्रियाशील। बोलो ना, हाँ या ना? सर आप यूट्यूब पे फ्री में पढ़ाते हैं, बेटा फ्री में ही तो पढ़ा रहा हूं अभी आपको, ठीक है। तो यार ये एल्किल हैलाइड की SN1 के प्रति क्रियाशीलता समझ में आई क्या? कोई भी एल्किल हैलाइड उठा के देख लो, ठीक है। जैसे कि देखो ध्यान से यहां पर उदाहरण, यहां पर अगर हम बात करें SN1 के प्रति क्रियाशीलता, SN1 के प्रति क्रियाशीलता अगर मैं देखूं, एक ले लिया मैंने मेथिल क्लोराइड, एक ले लिया मैंने एथिल क्लोराइड, एक ले लिया बच्चे मैंने आइसोप्रोपिल क्लोराइड, एक ले लिया मैंने तृतीयक ब्यूटिल क्लोराइड। हाँ या ना बोलो यार, ये चार अलग अलग क्लोराइड ले लिए, ले लिए। अब मेरे से पूछ रहा है कौन ज्यादा क्रियाशील है, तो Cl निकाल के देखो, यहां से Cl निकालेंगे तो इस पर धनावेश आएगा जो कि थ्री डिग्री कार्ब धनायन है, तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है ना। यह वाला टू डिग्री कार्ब धनायन है, दो पे जुड़ा हुआ है। यहां पर यह बनेगा वन डिग्री कार्ब धनायन क्योंकि एक से जुड़ा हुआ है, ये सबसे लीस्ट। ओके, तो कहीं ना कहीं हमें यह पता चल रहा है कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं कार्ब धनायन का स्थायित्व बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं ज्यादा क्रियाशीलता तो लास्ट वाले की है बच्चे SN1 के प्रति। क्या हुआ? हाँ जी, तो ये क्लियर हो गया बेटा। अरे ये क्लियर हो गया SN1 के प्रति यहां पर कैसे क्रियाशीलता होगी ये भी हमने देख लिया। तो SN1 में क्या होता है, थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड ज्यादा क्रियाशील होता है। अब जरा देखो ध्यान से यहां पर अगली बात, SN1 में रेसेमिक, रेसेमिक मिश्रण बनता है, मिश्रण बनता है, रेसेमिक मिश्रण बनता है। क्या बनता है? SN1 में रेसेमिक मिश्रण बनता है। जैसे कि देखो ध्यान से, अगर यह कार्बन है, इस पर मैंने लगाया हेलोजन और यहां पे लिखा R1, यहां लिखा R2, यहां लिखा R3, ये तीन अलग अलग एल्किल समूह है। मेथिल हो सकता है, ये कोई और है, ये कोई और है। तो उस केस में ये कार्बन क्या हो जाएगा, क्रेल हो जाएगा। अरे भाइयों, अगर इस कार्बन पर तीनों के तीनों एल्किल समूह अलग है, हेलोजन है, तो देखो ध्यान से, यहां पर जब इस पर हम क्या करवाएंगे, नाभिक स्नेही का योग करवाएंगे, ओके, तो यहां पर नाभिक स्नेही का योग करवाएंगे तो क्या होगा, हेलोजन निकलेगा। सबसे पहले क्या होएगा, यहां से हेलोजन निकलेगा, X माइनस निकल गया, इस कार्बन पर R1 आ गया, R2 आ गया, R3 आ गया और यहां पर धनावेश बन गया। बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। कार्ब धनायन बन गया। अब जैसे ही कार्ब धनायन बना, अब उस पर नाभिक स्नेही का आक्रमण होएगा। अब नाभिक स्नेही, देखो यह एक sp2 कार्बन है, तो नाभिक स्नेही आगे से भी आक्रमण कर सकता है, पीछे से भी आक्रमण कर सकता है। मतलब जहां से हेलोजन निकला वहां भी जुड़ सकता है, R1, R2, R3, जहां से निकला वहां भी जुड़ सकता है और पीछे की साइड से भी जुड़ सकता है। जैसे कि आगे से हेलोजन निकला और पीछे से नाभिक स्नेही आके जुड़ गया, मतलब निकला आगे से, जुड़ इधर से गया, घुमा दिया अणु कोई, विन्यास का प्रतीपन हो गया। मतलब या तो इधर से हेलोजन निकला है तो वहीं पे जुड़ जाए, या फिर ये इधर घूम जाए, पलट जाएगा पूरा का पूरा। नाभिक स्नेही इधर से जुड़ गया, ठीक है। ये R1, ये R2, ये R3, ऐसे। हाँ या ना, क्लियर हो गया बच्चे? तो यार यहां पर जरा देखो ध्यान से। हाँ जी बिल्कुल बेटा अनु, देख सकते हो आप, बाद में भी देख सकते हो। ओके, तो कहीं ना कहीं हमने यह देखा, कहीं ना कहीं हमने यह देखा यार ये इसका दर्पण प्रतिबिंब ही है। अगर बीच में कांच लगा दूं तो नाभिक इसने इधर इधर, आर वन ऊपर, are to दूर है तो उधर दूर है, आर थ्री नीचे है तो नीचे है। तो यार यह देखो एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब बन गया, ठीक है। ये are to halogen निकाला, वही नाभिक इसने जोड़ दिया, उधर पलट दिया, ये लगा दिया। तो यौगिक और उसका दर्पण प्रतिबिंब एक ही अभिक्रिया में बन गया। यौगिक और उसका दर्पण प्रतिबिंब एक ही अभिक्रिया में बन गया। इसी अभिक्रिया, इसी मिश्रण को बोलते हैं रेसमिक मिश्रण, इसी को बोलते हैं रेसमिक मिश्रण। तो यहां पर क्या बनता है, रेसमिक मिश्रण बनता है। अगली बात, स्थितिज ऊर्जा वक्र, स्थितिज ऊर्जा वक्र। अब देखो ध्यान से ग्राफ कैसे बनता है इसका, ऐसे बनता है बेटा इसका ग्राफ। इधर ले लो ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी, और इधर ले लो अभिक्रिया का पथ, अभिक्रिया कैसे कैसे चल रही है। तो इसमें यहां पर ऐसे ग्राफ बनता है, थोड़ा ऊपर फिर नीचे फिर ऐसे।
ठीक है, इस तरीके से इसका ग्राफ आता है। ये है यहाँ पर आपका स्टार्टिंग मटेरियल एल्किल हैलाइड, फिर ये नाभिक स्नेही, फिर यहाँ पर एक ये संक्रमण अवस्था बनती है जिसमें कार्बन से क्या होता है, हेलोजन निकल रहा होता है, फिर यहाँ पर कार्ब धनायन बन जाता है और फिर इस पर नाभिक स्नेही का योग होता है तो उसका योग का प्रोसेस होने लगता है और फाइनली वो जुड़ जाता है यहाँ पर आकर के और ये एक्स माइनस निकल जाता है। बोलो जी बोलो, क्या यार ये आप सभी को समझ में आया कि एस एन वन कैसे होती है? बहुत ही सरल है, बहुत ही सिंपल है, आराम से आप इसको क्लियर कर सकते हो बच्चों। यार ये एस एन वन वगैरह के बारे में समझ में आया क्या? ये चीजें काम की है बेटा, मैं क्यों पढ़ा रहा हूं अगर आप इसको नहीं समझ रहे हो तो? मैं क्यों पढ़ाऊं अगर आप इसको नहीं समझ रहे हो तो बेटा जी, इसलिए पढ़ो, ठीक है, आपके काम का है, आपके नेट में थोड़ा सा आपका हेल्प हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा आपका। इसीलिए मैं लिख कर लेके आऊं कि एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन आपकी एनसीईआरटी है, प्योर एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूं बेटा मैं आपको, प्योर एनसीईआरटी, ओके। हाँ जी, तो कि आप अच्छे से इनको क्लियर कर सको। कम से कम अगर ये भी कर लोगे ना बहुत है, अगर आप बेसिक एनसीईआरटी पढ़ लेते हो बहुत अच्छे से फायदा हो जाएगा आपको, ओके। तो यार ये समझ में आ गया एस एन वन वगैरह। अब ये नहीं आया तो बेटा फिर मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मतलब तुमने ट्वेल्थ में कुछ नहीं करा है इसलिए नहीं आया तुम्हें समझ में, वरना तो तुम्हारा ट्वेल्थ ही चल रहा है, कुछ तो नया है ही नहीं। अब जरा देखो ध्यान से, स्क्रीनशॉट ले ले लल्ला फटाफट से। अब जरा देखो ध्यान से यार, एस एन वन में मैंने बोला था प्रथम पद धीमा पद होता है, ठीक है, फर्स्ट स्टेप धीमा होता है, अर्थात वेग निर्धारक होता है, वेग निर्धारक पद है। तो अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया के वेग को इंग्लिश में बोलते हैं बेटा रेट ऑफ रिएक्शन। धीमे पद में भाग लेने वाले क्रियाकारक की सांद्रता के ऊपर डिपेंड करेगा। तो देखो ध्यान से, धीमे पद में एल्किल हैलाइड है, इसकी सांद्रता के ऊपर डिपेंड करेगा। एल्किल हैलाइड लिख दूं आर एक्स, उसकी सांद्रता के ऊपर डिपेंड करेगा। तो यार रेट ऑफ रिएक्शन, समानुपाती चिन्ह हटा, एक स्थिरांक आया के, और यहां एल्किल हैलाइड की सांद्रता, ये मेरे पास वेग दर नियम समीकरण बन गई। यह मेरी वेग दर नियम समीकरण बन गई, पढ़ा होगा आपने। इसमें सांद्रता पद की घात कितनी है, एक, यही अभिक्रिया की कोटि है। अतः अभिक्रिया की कोटि कितनी आ गई, एक, और आणविकता कितनी आ गई, एक। कैसे? क्योंकि उस धीमे पद में एक ही अणु भाग ले रहा था, इसीलिए इस अभिक्रिया को एक अणुक प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी आणविकता एक होती है, इस वजह से। समझ में आ गया SN1। अब देखो SN2, फटाफट से देखेंगे, जल्दी से देखेंगे, सारी चीजें क्लियर करेंगे। ओके जी, तो यार ये SN1, SN2, SN1 हो गया। अब देखो ध्यान से SN2 द्विअणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन अभिक्रिया। क्या आपको पता है SN2 तो एक ही पद में होती है, SN2 तो एक ही पद में हो सकती है, मतलब वो एक ही पद में होती है। ओके, SN2 क्या होता है? Single step, it is single step reaction. थोड़ा सा लिख दो बेटा, it is single step reaction. यह एक ही पद में होती है। कैसे होती है देखो ध्यान से, ध्यान से देखिएगा बच्चे, कैसे कैसे क्या हो रहा है। यह कार्बन है, इस कार्बन के ये चार बंद रहे, ये हेलोजन है। तो नाभिक स्नेही इस पर जब आक्रमण करता है तो क्या होता है? अरे देखो ध्यान से, आगे से ये निकल रहा होता है, जैसे ये निकलने लगता है तुरंत पीछे से जाकर के नाभिक स्नेही आक्रमण कर देता है, है ना। इसमें नाभिक स्नेही बैक साइड से अटैक करता है, पश्च दिशा से आक्रमण होता है कि तू आगे से निकला और अब मैं पीछे से घुस गया। देखो आप घर से निकले कि चोर पीछे से घुस गए, हैंड टू हैंड, कोई घर से निकला तुरंत पीछे से चोर घुस गए। तो यार नाभिक स्नेही पीछे से जुड़ने का प्रोसेस स्टार्ट करता है, ठीक है, वेट ही ना करता है ये, ठीक है, ओके। पीछे से नाभिक स्नेही जुड़ता है, ये तीन बंद वैसे के वैसे, आगे से हेलोजन निकल रहा होता है। तो ये प्रोसेस है ना, बैक साइड से अटैक करता है, पश्च दिशा से आक्रमण होता है। जैसे इसका बंद टूट रहा होता है, इसका बंद बन रहा होता है, तो कहीं ना कहीं इसके ऊपर ऋणावेश बढ़ रहा है, इसका खत्म हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ओवरऑल ऋणावेश होता है। ये बन गई संक्रमण अवस्था, इसको बोलते हैं बेटा संक्रमण अवस्था। पंच संयोजी, पंच संयोजी संक्रमण अवस्था क्या होती है? ये पंच संयोजी संक्रमण अवस्था होती है, जिसमें वास्तव में दो बंद तो आंशिक है, तीन बंद तो है वास्तव के, इसका संकरण होता है sp2, ठीक है, क्योंकि तीन बंद ही वास्तविक है, बाकी दो तो आधे आधे हैं, ठीक है। कार्बनाइन नहीं है बेटा ये, ठीक है, यह एक संक्रमण अवस्था है। अब कार्बन पांच बंद तो बना नहीं सकता, ये ज्यादा देर तक टिकेगी नहीं, तुरंत निकल जाएगी। अगला पद होता है तीव्र पद, तुरंत एक्स निकलेगा और नाभिक इसने ही पीछे से जुड़ जाएगा। ठीक है, इसको ऐसे ही लिख रहा हूं मैं, ठीक है, ओके, ये एक्स माइनस निकल जाएगा, ये बन जाएगा उत्पाद। वही इसमें भी पहला पद कैसा होता है, धीमा पद होता है। धीमा पद होता है तो यही वेग निर्धारक पद RDS, rate determining step, rate determining step. Clear हो गया बच्चे? यार समझ में आया क्या? S N two, S N two में नाभिक इसने पीछे से आक्रमण करता है, आगे से हेलोजन निकलता है, इसके पीछे से जुड़ना उसका निकलना दोनों साथ साथ होता है। फाइनली नाभिक इसने जुड़ गया और हेलोजन निकल गया। ओके, हाँ जी, उत्पाद का निर्माण संक्रमण अवस्था से होता है, इसमें संक्रमण अवस्था बनती है। ओके, नाभिक स्नेही, नाभिक स्नेही पश्च दिशा से आक्रमण करता है, पश्च दिशा से अटैक करता है, अटैक करता है। Nucleophile attacks from back side, पश्च दिशा से आक्रमण करेगा, पीछे से आक्रमण करेगा, तो त्रिविम बाधा भी तो होनी चाहिए। देखो ध्यान से, अगर मान लो यार ये तीन बंद छोटे छोटे परमाणु से जुड़े हुए हैं तो आराम से नाभिक स्नेही पीछे से घुस जाएगा, लेकिन पीछे बड़े बड़े समूह हो तो क्या नाभिक स्नेही पीछे से घुस पाएगा? नहीं घुस पाएगा। मतलब त्रिविम बाधा वहां ज्यादा हो जाएगी। अगर नाभिक स्नेही पीछे से आक्रमण करेगा तो पॉसिबल नहीं है भाई साहब, फिर तो नहीं हो पाएगा, हाँ है ना। तो नाभिक स्नेही यहां पर आक्रमण तभी कर पाएगा जब त्रिविम बाधा कम हो। मतलब अभिक्रिया का वेग ज्यादा कब होएगा? जब पीछे इस हेलोजन से जुड़े हुए कार्बन पर समूह छोटे छोटे हों। तो यार यहां पर अतः अभिक्रिया का वेग, अभिक्रिया का वेग त्रिविम बाधा के व्युत्क्रमानुपाती होगा। जहां भीड़ भाड़ ज्यादा उसकी क्रियाशीलता उतनी कम। भाई नाभिक इसने अटैक करना तो चाह रहा है, लेकिन जाएगा कैसे? जैसे कि आप मार्केट में गए, आप जैसे कि मान लो, आप मार्केट, जैसे कि हाँ आप मार्केट में जा रहे हो ट्रक लेके, पॉसिबल है? आराम से पैदल पैदल जाओ, बाइक से जाओ, आराम से चले जाओगे। ट्रक लेके मार्केट में जाओगे भाई धक्का मुक्की होगी, भीड़ भाड़ वाला इलाका है, तो ट्रक तो घुस ही ना पाएगा, हाँ है ना। तो यार अगर त्रिविम बाधा ज्यादा है तो फिर सोच के देखो, तो वहां पे अभिक्रिया बहुत स्लो होगी। तो देखो ध्यान से, अतः SN2 के प्रति RX की क्रियाशीलता का क्रम, क्रियाशीलता का क्रम यार जो जितना छोटा होगा ना उसकी क्रियाशीलता ज्यादा, मतलब मेथिल हैलाइड सबसे बेस्ट है, फिर उसके बाद वन डिग्री एल्किल हैलाइड, फिर उसके बाद टू डिग्री एल्किल हैलाइड, और थ्री डिग्री तो देता ही नहीं है, थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड ये एस एन टू देता ही नहीं है, ठीक है, ओके। जो जितना छोटा होगा उतनी फास्ट अभिक्रिया होगी यहाँ पे। त्रिविम बाधा, पीछे भीड़भाड़ कम हो, आराम से घुस जाएगा नाभिक इसमें। ये समझ में आ गया। अगली बात, एस एन टू में विन्यास के प्रतीपन की घटना, प्रतीपन की घटना संपन्न होती है, संपन्न होती है। विन्यास का प्रतीपन होता है ना इसमें, इसमें क्या होता है, विन्यास का प्रतीपन, क्योंकि पहले तीन समूह इधर जुड़े हुए थे, जैसे ही नाभिक इसने आया इधर हो गए, विन्यास का प्रतीपन होता है इसमें, ठीक है। अगर मान लो जैसे कि अगर मैं थोड़ा सा आपको इसको अगर मैं दिखाने की कोशिश करूं, जैसे कि मान लो यार यहां पर ये कोई कार्बन है, यहाँ हेलोजन है, यहाँ पर, अ, जैसे कि जुड़ा हुआ है मेथिल जुड़ा हुआ है, यहाँ पर एच जुड़ा हुआ है, यहाँ पे सी टू एच फाइव जुड़ा हुआ है, तो नाभिक इसमें आएगा लेकिन ये आगे से निकलेगा। मान लो ये एस एन टू अभिक्रिया है तो नाभिक इसने इधर से निकला, ठीक है, परंतु नाभिक इसने पीछे से जुड़ेगा। ये सी एच थ्री जहां का जा, ये सी टू एच फाइव जहां का जा, हाइड्रोजन इधर आ जाएगा, नाभिक इसने पीछे से जुड़ जाएगा। विन्यास का प्रतीपन हो गया, हेलोजन आगे से निकला, जुड़ पीछे से रहा है, ऐसा होता है, ठीक है, ओके, समझ में आया। ये होता है एस एन टू के अंदर। अब इसका स्थितिज ऊर्जा वक्र, स्थितिज ऊर्जा वक्र यही बना लेते हैं बेटा, स्थितिज ऊर्जा वक्र, ऊर्जा वक्र। तो स्थितिज ऊर्जा वक्र क्या होता है? हाँ, इसको क्या बोलते हैं? वोल्डन प्रतीपन बोलते हैं, वोल्डन प्रतीपन बोलते हैं। विन्यास के प्रतीपन की ये घटना क्या कहलाती है? वोल्डन प्रतीपन। अब स्थितिज ऊर्जा वक्र ये सिंगल स्टेप रिएक्शन है बेटा, तो बस ऐसे खत्म हो जाती है, ठीक है, यहीं से उठ जाती है, ठीक है, एक स्टेप में खत्म, सिंगल स्टेप रिएक्शन, ओके, क्योंकि संक्रमण अवस्था बनती है और उससे तुरंत डायरेक्ट उत्पाद बन जाता है, बिना कोई मध्यवर्ती बने, बिना कोई मध्यवर्ती बने डायरेक्ट यहां पर फाइनल कंपाउंड बन जाता है। तो S N one S N two दोनों समझ में आया? अरे S N one S N two दोनों समझ में आया। अब देखो इनके उदाहरण, अब देखो इनके उदाहरण, हाँ जी, एन एस आर के उदाहरण, एनएसआर बोले तो नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया के उदाहरण। तो जैसे कि देखो ध्यान से, अब तुम एल्किल हैलाइड से क्या क्या बना सकते हो। तुम इस एल्किल हैलाइड से एल्कोहल बना सकते हो, साइनाइड बना सकते हो, आइसोसाइनाइड बना सकते हो, एल्किल नाइट्राइड बना सकते हो, नाइट्रो एल्केन बना सकते हो, सब बना सकते हो। जैसे कि देखो ध्यान से, हाँ जी, ये है तुम्हारा एल्किल हैलाइड। अगर तुम इससे एल्कोहल बनाने हैं, अगर तुम इससे क्या बनाना है, एल्कोहल बनाना है, तो एल्कोहल बनाना है तो जल के साथ क्रिया करा दो, जल में से OH आएगा, X हटेगा, एल्कोहल बन जाएगा। जल में क्या आएगा, OH, OH से आपको यहां OH है, ये बन जाएगा, ठीक है। अगर यहां पर ये जलीय NaOH के साथ क्रिया करवा दे, NaOH लेना है लेकिन के साथ जलीय, तो जलीय में OH है, OH आएगा, X जाएगा, ये एल्कोहल बन गया। KOH है जलीय, तो वहां पर भी क्या हो जाएगा, यह क्या बन जाएगा, ROH बन जाएगा। अगली बात, अगर यही चीज हो बेटा K2CO3 potassium carbonate, लेकिन ये भी कैसा है, जलीय। बच्चों होता क्या है, जलीय माध्यम में पानी है तो K2CO3 जल के साथ क्रिया करके पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, यही बन जाता है KOH। तो वहां से वापस से OH निकलेगा और हेलोजन को हटाएगा, ROH। Okay, AgOH हुआ तो अरे यार AgOH में भी OH है, तो यहां से भी क्या बन जाएगा, OH आएगा, हेलोजन भागेगा, ये एल्कोहल। अगर यही चीज आपने Ag2O के साथ करवा दी बेटा, Ag2O कैसा लिया, आर्द्र, नम, नमी वाला, Ag2O कैसा लिया, नमी वाला, पानी वाला, तो पानी के साथ ये क्रिया करके यही बना लेता है, यहां पे OH वापस से वो निकाल देगा, ROH क्या बन जाएगा। इन सभी अभिक्रियाओं में एल्कोहल बनता है जब एल्किल हैलाइड जल के साथ क्रिया करे, जलीय NaOH के साथ, KOH के साथ, जलीय K2CO3 के साथ, AgOH के साथ, Ag2O आर्द्र के साथ, सब में क्या करना है, हेलोजन हटा के OH चिपकाना है। सब में क्या करना है, हेलोजन हटा के OH चिपकाना होता है, एक ही बार में सारा खत्म। समझ में आया? ओके। अब ये तो एल्कोहल, और अगर इसी की अभिक्रिया तुम्हारी करवा दी जाए, इसी की अभिक्रिया करवा दी जाए KCN के साथ, KCN के साथ, इसी की अभिक्रिया करवा दी जाए KCN के साथ, पोटेशियम साइनाइड, तो पोटेशियम साइनाइड के साथ करवा दी जाए तो बेटा ये K plus C N minus होता है, CN पर ऋणावेश होता है, एल्कोहलिक होता है तो विलोपन होता है बेटा, ठीक है। अगर KCN है, KCN लिया जाए तो यहां से CN minus आएगा, ये X minus जाएगा। तुम्हें क्या करना है, इस X को तो निकालना ही निकालना है सब में। यहां साइनाइड बन जाएगा, RCN ये बन जाएगा, क्या बोलते हैं इसको, alkyl cyanide, alkyl alkyl cyanide, alkyl cyanide बन जाएगा। और अगर यही अभिक्रिया साइनाइड की KCN के बजाय AgCN के साथ करवाई गई, अगर मैं इसकी अभिक्रिया AgCN के साथ करवाऊं तो यह सहसंयोजक यौगिक होता है। कैसा होता है बेटा, देखो KCN तो ऐसा होता है, K plus C N minus, तो यार ऋणावेश इस कार्बन पर भी है और नाइट्रोजन के पास लोन पेयर भी है, दोनों में दोनों दे सकते हैं, लेकिन एक्स्ट्रा चार्ज है कार्बन पर तो वो डोनेट करता है। जबकि AgCN कैसा है, सहसंयोजक यौगिक है, इसमें क्या है, Ag और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, तो नाइट्रोजन को ही देना पड़ता है, इसलिए नाइट्रोजन पर नाइट्रोजन पे लोन पेयर है वो जुड़ता है, तो यहां बनता है RNC, ये ऐसा होता है। ये बन गया आइसोसाइनाइड। क्या बन गया, आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड बनाना है तो AgCN जोड़ना है, और अगर साइनाइड बनाना है तो KCN जोड़ना है। समझ में आया? अरे बोलो। अगली बात, अगर आपको क्या बनाना है, अगर इसकी अभिक्रिया करवाई जाए KNO2 के साथ, KNO2, KNO2 क्या होता है, पोटेशियम नाइट्राइट, पोटेशियम नाइट्राइट। अगर KNO2 के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है तो KNO2 ऐसा होता है बेटा, KNO2 दिखने में कैसा होता है, ऐसा, K plus O minus NO, तो यहां पे ऋणावेश किस पर है, इस पर, तो ये आक्रमण करता है कार्बन पर, O निकलेगा, ये X निकलेगा, वो जुड़ जाएगा, R से क्या जुड़ जाएगा, O N O। इसको बोलते हैं एल्किल नाइट्राइट, एल्किल नाइट्राइट। तो क्या बनता है, एल्किल नाइट्राइट बनता है। ओके, और जब यही अभिक्रिया, जब यही अभिक्रिया KNO2 के बजाय AgNO2 के साथ करवा दी जाए तो, AgNO2 के साथ करवा दी जाए तो AgNO2 कैसा होता है, सहसंयोजक, Ag और N के बीच में बॉन्ड होता है और यहां पर ये ऐसा होता है, इसमें नाइट्रोजन अपना लोन पेयर डोनेट करता है, ठीक है। तो AgNO2 में क्या होता है, R से जुड़ता है डायरेक्ट NO2, तो नाइट्रो एल्केन, नाइट्रो एल्केन क्या बन गया, नाइट्रो एल्केन बन गया, ऐसे बन जाएगा। अरे सरल है, बहुत सिंपल है। एल्कोहल बनाना है तो इनमें से किसी के भी साथ अभिक्रिया करा दो, साइनाइड बनाना है तो KCN ले लो, आइसोसाइनाइड बनाना है AgCN ले लो, अगर नाइट्रो एल्केन बनाना है तो AgNO2 ले लो, नाइट्राइट बनाना है KNO2 ले लो, खत्म है पूरी अभिक्रियाएं। समझ में आया क्या? अरे बोलो यार। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा, जैसे कि आपको यहां पर दे दी जाए कुछ और अभिक्रियाएं, जैसे कि आपको दे दिया यहां पर कि ना KSH के साथ अभिक्रिया कराओ, KSH तो K प्लस SH माइनस होता है, K प्लस SH माइनस होता है, तो ऋणावेश कौन है? SH, तो OH की बजाय इस बार SH जुड़ेगा R से, तो RSH, ये बन गया थायो एल्कोहल, थायो एल्कोहल बन जाता है। ये बाकी सारे एल्कोहल ही एल्कोहल, याद रखना पड़ेगा इसको बेटा, क्या है ये, सिंपल ही तो है। ओके, तो यार ये सारी चीजें आपको समझ में आई क्या? नॉर्मल नॉर्मल अभिक्रियाएं कर सकते हो, एक दो और लिख सकते हैं क्या अपन इसमें? हाँ जी, एक दो और लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, एक कलर और है भी अपने पास। हाँ जी, यहाँ पे जरा देखो ध्यान से, अगर इसकी अभिक्रिया करवा दी जाए सोडियम एथेनाइड के साथ, यहां पर C H C triple bond C minus N A plus इसके साथ, तो जरा देखो ध्यान से, यहां पे जो ऋणावेश है ये इस कार्बन पे जुड़ेगा, ये X और Na बाहर हो जाएगा। तो जरा देखो ध्यान से, R से जुड़ेगा C triple bond C H, ये बन जाएगा एल्काइन। तो एल्काइन बनानी हो तो आप ये अभिक्रिया करवा सकते हो, एल्काइन बनानी हो तो इस ऋणायन का अटैक करवा सकते हो। ईथर बनाना हो तो अगर आप, आपको इससे क्या बनाना है, ईथर बनाना है, मेरे को क्या बनाना है, इससे ईथर बनाना है, तो आप ईथर बनाने के लिए यहां पर R O minus N A plus, R O minus N A plus, alkoxide, Williamson ether संश्लेषण अभिक्रिया, ठीक है। तो यहां पर आर पर क्या जुड़ जाएगा, ये Na प्लस अलग, ओ आर जुड़ जाएगा, इस पर डैश लगा लो ताकि अलग दिख जाए। तो आर से क्या जुड़ गया, ओ आर डैश जुड़ गया, ये बन गया तुम्हारा ईथर। तो ऐसे बना सकते हो। अरे क्लियर हुआ? तो अगर आपको इनमें से कुछ भी बनाना है, एल्कोहल बनाना है तो इनके साथ बनेगा, साइनाइड बनाना है तो KCN, AgCN के साथ आइसोसाइनाइड, KNO2 लोगे तो नाइट्राइड बन जाएगा, AgNO2 लोगे तो नाइट्रोएल्केन बन जाएगा, KSH के ले रहे हो तो थायोएल्कोहल बन जाएगा, कोई एल्काइन का लवण ले रहे हो तो बड़ी एल्काइन बन जाएगी, सोडियम एल्कोक्साइड ले रहे हो, कोई एल्कोक्साइड आयन लिया तो तुम्हारा ईथर बन जाएगा। तो खत्म है सारी की सारी चीजें, ये एनएसआर के उदाहरण खत्म हो गए, लपेटे में ले लिया सबको एक साथ। तो ये पूरा का इसका स्क्रीनशॉट ले लो, तुम्हारे काम आ जाएगा। बोलो यार, तो क्या ये सारी चीजें क्लियर हो जाएगी बच्चों?
हाँ या ना? तो ले ले बेटे स्क्रीनशॉट ले ले यार, क्या दिक्कत है, हो जाएगा सब बढ़िया तरीके से हो जाएगा। अब यहां पर, अब यहां पर देखो ध्यान से, ये एनएसआर वाला पार्ट खत्म। अब एनएसआर के बाद सूद दिया, हाँ जी, इनके बस पर प्रिया शर्मा जी अब क्वेश्चन करवाओ प्लीज। बेटा क्वेश्चन क्या करना है, हेलोजन हटा के वो निकालना है। अभी अपना वन शॉट है ना, पहले खत्म कर ले, क्वेश्चन लेके आऊंगा मैं। मंडे से तुम्हारे लिए एक नया प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, वो बताऊंगा तुम्हें, ठीक है। मंडे वाला प्रोग्राम सुन के जाना बच्चों, मंडे से। चलो बता देता हूं तुम्हें, तो मैं बता देता हूं, मंडे आने वाला मंडे, ठीक है, आने वाले सोमवार से, आने वाले सोमवार से हर दिन, हर दिन पीसीबी की क्लासेस चलेगी, की क्लासेस होगी। मंडे से डेली आपकी पीसीबी की फिजिक्स Chemistry बायोलॉजी की डेली क्लास होगी, हर दिन, हर दिन, ठीक है। 12 बजे बायोलॉजी जो पिछले साल हमने चलाई थी, ओके, हाँ जी। फिर 5 बजे या 5:30 बजे, ठीक है, पांच साढ़े पांच के लगभग, ठीक है। अगले टाइमिंग है आपकी 5:30 बजे वाली, ठीक है, 5:30 बजे फिजिक्स, या ये 5 बजे, हाँ 5 बजे शाम को 5 बजे फिजिक्स और 8 बजे Chemistry, ओके। और कभी-कभी टाइम चेंज होगा तो वो आपको बता दिया जाएगा, अभी हाल फिलहाल ये रखा गया है, हाँ या ना। डेली क्लासेस होगी बेटा, डेली। अब आपकी डेली क्लासेस होगी मंडे से, ओके। ये तो गुड न्यूज है बेटा, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है ये कि भाई 12 बजे, फिर 5 बजे, फिर 8 बजे, दे धनाधन अच्छे से पढ़ाई करो, ओके। एग्जाम तक चलेगी बेटा ये क्लासेस, आपके एग्जाम तक चलेगी, एग्जाम तक चलेगी, एग्जाम तक चलेगी। अपने गली मोहल्ले के हर एक बच्चे बच्चे के कान में ये खबर बता दो कि आने वाले मंडे से आपको रेगुलर प्रैक्टिस करवाई जाएगी, क्वेश्चंस, थ्योरी सब कुछ करवाया जाएगा, है ना। तो देखो ध्यान से, यूट्यूब पर ये क्लासेस चलने वाली भाई साहब, नॉन स्टॉप चलने वाली, ओके जी। अब चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो हमने ये एनएसआर देख ली, अब देखो बेटा जी विलोपन, अगली देखो विलोपन अभिक्रिया, अगली देखो विलोपन अभिक्रिया, अगली देखो विलोपन अभिक्रिया। इसको क्या बोलते हैं, बीटा विलोपन भी बोलते हैं।
होता क्या है, जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया एल्कोहलिक KOH या NaNH2 के साथ करवाई जाती है, ठीक है, हाँ जी, हाँ हाँ, सब बच्चे देख सकते हैं बेटा उनको। अब देखो विलोपन अभिक्रिया, बीटा विलोपन क्या होता है, जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया या तो एल्कोहलिक KOH या NaNH2, NaNH2 sodamide इनके साथ गर्म कर दिया जाए, या तो एल्कोहलिक KOH लो या एल या NaNH2 लो, सोडामाइड, इनकी उपस्थिति में जब हम किसी एल्किल हैलाइड को गर्म करते हैं ना बेटा, तो क्या होता है, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है, हेलोजन जिस कार्बन जुड़ा हुआ है उसको बोलते हैं अल्फा कार्बन, उसके बगल वाले को बोलते हैं बीटा कार्बन। तो अल्फा से निकलता है X, beta से निकलता है H, HX बाहर निकल जाता है। दो पाई बंद टूट गए तो दो सिग्मा बंद टूट गए, पाई बंद बन गया, ये HX बाहर निकल गया, ये बन गई आपकी एल्कीन। ये होता है विलोपन अभिक्रिया में, ठीक है। बहुत ही सिंपल अभिक्रिया है बेटा विलोपन अभिक्रिया, जान करके आपको खुशी होगी, बहुत अच्छी अभिक्रिया है, कोई ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना है। हेलोजन और उसके पास वाले कार्बन से हाइड्रोजन निकाल दो। उदाहरण, हाँ जी, जैसे कि मान लो यह कोई यौगिक है, यहां पर ये ब्रोमीन है और यहां पर जुड़ा हुआ है सी एच थ्री। ओके, आपसे बोला गया इसकी अभिक्रिया एल्कोहलिक KOH के साथ करवाई जाती है तो क्या बनेगा? तो हमने देखा, कविता जी लाइव है, हमने देखा कि यार एल्किल हैलाइड है, है KOH है, है, परंतु एल्कोहलिक है, हाँ, साथ में गर्म कर रखा है, हाँ, तो क्या हुआ? विलोपन हुआ। क्या हुआ? विलोपन हुआ। विलोपन में क्या होता है, जिस कार्बन पर ब्रोमीन है वो तो अल्फा कार्बन, अच्छा, उसके पास वाला बीटा, पास वाला ये भी है, पास वाला ये भी है, तो एक बार Br इसके H के साथ निकलेगा, एक बार Br यहां से H के साथ निकलेगा, तो दो उत्पाद बनेंगे। समझ में आई मेरी बात? ये Br या तो यहां से भी H लेके जा सकता है या ये Br यहां से भी H लेके जा सकता है। दो Br, दो HBr निकलेंगे, या तो यहां से H निकले या यहां से H निकले। बोलो ना यार, तो क्या यार यहां पर HBr निकल जाएगा तो दो उत्पाद बन जाएगा, एक उत्पाद ये बन गया और एक उत्पाद ये बन गया। बोलते नहीं हो नालायक हो। ये अभिक्रिया हो गई।
ओके, अब देखो तुम्हें कैसे पता चलेगा कौन ज्यादा मात्रा में बनेगा कौन कम मात्रा में बनेगा। जिस डबल बॉन्ड से ज्यादा एल्किल समूह जुड़े हुए हो वो मुख्य होता है, जिससे कम जुड़े हो वो माइनर होता है, कम मात्रा में बनता है। इस डबल बॉन्ड पे देखो, इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, तीन तरफ कार्बन। इस डबल बॉन्ड से देखो, इधर कार्बन और इधर कार्बन, दो ही दिशाओं में कार्बन। उधर ज्यादा कार्बन है, मुख्य है, ये निम्न है। तो ये हो गया बेटा आपका विलोपन। तो विलोपन आराम से होएगा, विलोपन आराम से हो जाएगा। तो ये विलोपन। अगला है बेटा धातुओं के साथ क्रिया, धातुओं के साथ क्रिया, धातुओं के साथ क्रिया। अब जैसे कि देखो ध्यान से, धातुओं के साथ क्रिया करना है। अब थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं बेटा। देखो जी, आपने लिया एल्किल हैलाइड, ओके, और आपको लगा कि मैं इसकी अभिक्रिया सोडियम धातु के साथ करवा दूं शुष्क ईथर लेकर के, तो क्या बनेगा? आपको लगा मैं इसके अभिक्रिया मैग्नीशियम के साथ करवा दूं शुष्क ईथर की उपस्थिति में, तो क्या बनेगा? हाँ है ना। अगर आप इसकी अभिक्रिया जिंक धातु के साथ करवा देंगे तब क्या बनेगा? ओके, और एक थोड़ा इसी में ही थोड़ा अलग से देख लेंगे उसको, ठीक है। वो फिटिग अभिक्रिया, वुड्स फिटिग अभिक्रिया। हाँ जी, ये तीन अभिक्रियाएं हैं। तो यार जब किसी एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया, ये क्या है तुम्हारा एल्किल हैलाइड है, यह तुम्हारा एल्किल हैलाइड है, जी हाँ है। जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया सोडियम धातु के साथ करवाई जाती है शुष्क ईथर की उपस्थिति में, कौन सी अभिक्रिया? वुड्स अभिक्रिया। इस अभिक्रिया को बोलते हैं वुड्स रिएक्शन। कौन सी अभिक्रिया? वुड्स। तो वुड्स में क्या होता है? वुड्स में क्या होता है? वुड्स अभिक्रिया में डबल हो जाता है। वुड्स अभिक्रिया में एक का दो। यह एल्किल हैलाइड दो मोल लेते हैं, जिसमें क्या होता है, एक का एल्किल दूसरे के एल्किल के साथ जुड़ जाता है, आर और आर, और ये Na और दोनों का एक्स निकल जाता है। देखो यार ऐसे alkyl halide sodium plus alkyl halide लिया तो ये टू एन एक्स निकल गया, यहां दो लगा दो, ये आर इस आर के साथ जुड़ गया, एल्केन बन जाता है। ये बन गया बेटा तुम्हारा एल्केन। हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में भी बेटा देखो ध्यान से, अगर किसी को ये वुड्स अभिक्रिया पढ़नी हो अच्छे से, मैंने हाइड्रोकार्बन चैप्टर पढ़ाया है, उसका वन शॉट है, उसको जाके देखो, वहां पे आपको मिल जाएगा। इसका वन शॉट है, आपको मिल जाएगा, ठीक है। हाँ जी, हाँ, मैग्नीशियम धातु के साथ करवाते हैं तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनता है, ये मैग्नीशियम बीच में जाके बैठ जाता है, आर एम जी एक्स।
ग्रिन्यार अभिकर्मक, ठीक है, इसको बोलते हैं ग्रिन्यार अभिकर्मक, ग्रिन्यार अभिकर्मक, ग्रिन्यार अभिकर्मक, क्या बोलते हैं इसको? ग्रिन्यार अभिकर्मक, ग्रिन्यार अभिकर्मक, क्या बोलते हैं इसको? आरएमजीएक्स, ग्रिन्यार अभिकर्मक, alkyl magnesium halide, alkyl magnesium halide, इसको बोलते हैं बेटा ग्रिन्यार अभिकर्मक। सर सोडियम फिटिक अभिक्रिया है क्या? नहीं है, ये वुड्स अभिक्रिया है बेटा। जब दोनों के दोनों मोल एल्किल हैलाइड लिए जाते हैं तो वुड्स अभिक्रिया है। ओके, अरे ये एनसीईआरटी करवा रहा हूं कुलदीप भाटी जी, एनसीईआरटी चल रही है बेटा, ये आपकी एनसीईआरटी है, ठीक है, जिसमें जो एनसीईआरटी में अभिक्रियाएं दे रखी ना वही मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ताकि एक बार आप एनसीईआरटी पढ़ के ना इन चीजों को अच्छे समझ लो, रग रग में तुम्हारा ये हेलो एल्केन आ जाए, ठीक। क्योंकि बच्चा क्या बोल, सर एनसीईआरटी, सर एनसीईआरटी से पढ़ाओ ना, ले बेटे, ओके, हाँ या ना। इसमें दो मोल, इसमें एक ही मोल चाहिए बेटा। और जिंक धातु, जिंक धातु से बनता है आपका फ्रैंकलैंड अभिकर्मक, are to Z N, और वो जेड एन एक्स टू बाहर निकल जाता है। ये डाई एल्किल जिंक, इसका नाम है di alkyl zinc, di alkyl zinc, इसको बोलते हैं फ्रैंकलैंड अभिकर्मक, फ्रैंकलैंड अभिकर्मक, फ्रैंकलैंड अभिकर्मक, हाँ या ना? ओके दिनेश जी वेरी गुड बेटा, कैसे भी देखो आप, बस देखो इनको। ओके, तो जब एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया सोडियम धातु के साथ करवाई जाती है, वुड्स अभिक्रिया, उसमें एल्केन बन जाता है। एमजी के साथ करवाई जाती है, ग्रिन्यार अभिकर्मक बनता है। और अगर यहाँ पे जिंक धातु के साथ करवा देते हैं तो डाई एल्किल जिंक बनता है, ठीक है। यहाँ दोनों एल्किल, ये एल्किल समूह दो बार रिपीट कर दो, are to Z N बन जाता है और जेड एन एक्स टू अलग हो जाता है। क्लियर हो गया? तो यार इस तरीके से यहां पर आप अच्छे से धातुओं के साथ भी क्रिया करके इनको देख सकते हो। अब आता है तुम्हारे पास, अब आता है तुम्हारे पास दूसरा पड़ाव, ठीक है। हाँ, एसोसिएशन और रीजन वाले कुछ नहीं बनते हैं बेटा। अब देखो ध्यान से यहां पर अगली बात, अब हम बात करेंगे बेंजीन के बारे में, हेलो बेंजीन के बारे में। अब हम बात करेंगे हेलो बेंजीन के बारे में, हाँ या ना? क्लियर हुआ? हाँ जी, thank you बेटा, thank you ji, thank you, okay very good. अब जरा देखो ध्यान से, अब हम बात करेंगे halo benzene, halo benzene, halo benzene.
देखो हेलोबेंजीन बनाते कैसे हैं, इसकी रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती, आइए चलिए इनको निपटाते हैं, आइए चलिए निपटाते हैं, ठीक है, ओके जी। हाँ अब बेटा प्रिया जी यार उसको आप थोड़ा सा जो बचा हुआ पार्ट है ना, बचा हुआ पार्ट पूरा थ्योरी, बचे हुए पार्ट में क्या है, उसमें यौगिक है, तो यौगिक आप उसमें से पढ़ सकते हो। कॉन्सेप्ट जो मेरे को बताना था ना वो मेन मेन वैसे ही मैंने आपको बता ही दिया था। अब जरा देखो हेलोबेंजीन, हेलोबेंजीन में क्या आता है, बेंजीन के ऊपर हेलोजन आता है, ओके। तो ये हो गया हेलोबेंजीन। अब हेलोबेंजीन तो हमने बना लिया, मतलब देख लिया, अब इसको बनाते कैसे, देखो इसके निर्माण की विधियां, निर्माण की विधियां, हेलोबेंजीन बनाने की विधियां होती है कौन कौन सी अभिक्रिया, पहला बेंजीन के हेलोजनीकरण से, बेंजीन के हेलोजनीकरण से, बेंजीन के हेलोजनीकरण से। जब आप बेंजीन के ऊपर हेलोजन की अभिक्रिया करवाते हो, जैसे कि ये बेंजीन लिया, बेंजीन के ऊपर आपने करवा दी क्लोरीन की अभिक्रिया Cl2 के साथ, निर्जल AlCl3 की उपस्थिति में। ये हाइड्रोकार्बन चैप्टर में सेम अभिक्रिया बेटा हाइड्रोकार्बन में है, आपको ये हाइड्रोकार्बन में भी पढ़ाया है और जिन बच्चों ने हेलो एल्केन पढ़ाया उनको भी पता है, ठीक है। हेलोजन की अभिक्रिया करवा दो, हेलोजन के साथ अभिक्रिया करवा दो बेंजीन की, ब्रोमोबेंजीन बनाना है Br2 के साथ क्रिया करवा दो निर्जल AlCl3 की उपस्थिति में। आयोडोबेंजीन बनाना है I2 के साथ अभिक्रिया करा दो निर्जल AlCl3 की उपस्थिति में। कोई भी लुईस हम ले सकते हो, FeCl3 भी ले सकते हो, FeCl3 भी ले सकते हो। हाँ जी बेटा फुल चैप्टर है, ओके। हाँ जी, इनमें से कोई भी ले सकते हो। तो यार आपका क्या बन जाएगा, यहां पे बन जाएगा क्लोरोबेंजीन, यहां बन जाएगा ब्रोमोबेंजीन Br, यहां बन जाएगा आयोडोबेंजीन। अब देखो ध्यान से यहां पर थोड़ा सा चीज, यार ये बेंजीन है, यह बेंजीन है, जब बेंजीन के ऊपर क्लोरीन जुड़ता है तो वो एक हाइड्रोजन हटाता है, हाइड्रोजन हटा के जुड़ता है, तो यहां से H और एक Cl बचा हुआ है, HCl बाहर निकलता है, यहां HBr बाहर निकलता है, यहां HI बाहर निकलता है। निकलता है कि नहीं निकलता है? निकलता है। तो देखो ध्यान से यार, यहां पे जो सह उत्पाद के रूप में बनाना HI, ये प्रबल अपचायक होता है। प्रबल अपचायक होगा तो क्या करेगा, वो आयोडोबेंजीन बनने ही नहीं देगा, अभिक्रिया पीछे खींच देगा, वापस से वो आयोडीन और आई, आई टू और बेंजीन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसलिए इस अभिक्रिया में क्या मिलाते हैं हम, HNO3 मिलाते हैं, ताकि ये अभिक्रिया अग्र दिशा में ही चलती रहे। तो इस तरीके से बना लेते हैं इसको, ठीक है। तो यार बेंजीन का हेलोजनीकरण करवा करके हम यहां पर अच्छे से कर सकते हैं।
क्लियर हो गया। बेंजीन का हेलोजनीकरण करवाना है, क्लोरीनीकरण, ब्रोमीनीकरण, आयोडीनीकरण करवाते हैं। फ्लोरीनीकरण डायरेक्ट नहीं होता, क्यों? क्योंकि फ्लोरीन पर धनावेश होता ही नहीं है, जबकि इन तीनों में क्या बनता है, धनावेश बनता है। Cl plus, Br plus, I plus, वो बेंजीन पे जुड़ता है, जबकि F plus बनता नहीं, इसलिए हम वो करवाते नहीं है। ओके, अगला बीडीसी से, बीडीसी से, बीडीसी क्या होता है? Benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride, ये बीडीसी है। तो बीडीसी ये होता है बेटा, बेंजीन के ऊपर N2 plus Cl minus, जानते हो ना, ये होता है आपका बीडीसी। हाँ वेरी गुड बेटा, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, ये है बीडीसी। तो बीडीसी अगर हम देखें बेटा, सर ये सब ग्रुप वाले फ्रेंड्स बहुत बातें करते हैं, तो बेटा आप उनके मैसेज मत देखो, बस आप पढ़ने पे ध्यान दो, ठीक है। बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड की मदद से कैसे बनाते हैं, देखो आपने सैंडमेयर अभिक्रिया पढ़ी होगी, इसमें गोटरमान अभिक्रिया पढ़ी होगी बच्चों आपने, के आई के साथ अभिक्रिया, इसमें चारों बना सकते हैं। देखो वन बाय वन हम एक एक देखते हैं। अगर आप Cl2 के साथ अभी, अगर आप HCl के साथ अभिक्रिया करवाते हो, जब बीडीसी की अभिक्रिया या HCl के साथ करवाई जाए या HBr के साथ करवाई जाए, या HCl के साथ करवाई जाए या HC, HBr के साथ करवाई जाए, किसकी उपस्थिति में? कॉपर हेलाइड की उपस्थिति में, Cu2Cl2 या Cu2Br2। जब बीडीसी की अभिक्रिया HCl या HBr के साथ करवाते हैं कॉपर हेलाइडों की उपस्थिति में, तो क्लोरोबेंजीन बनेगा, ब्रोमोबेंजीन बनेगा, बनेगा। यहां से ये N2 बाहर निकल जाती है, यहां से Cl, यहां से H, HCl बाहर निकल जाता है, यहां से H, यहां से Cl, ये भी बाहर निकल जाता है। ओके, ये अभिक्रिया होती है तुम्हारी सैंडमेयर अभिक्रिया, सैंडमेयर रिएक्शन। समझ में आया क्या? रिवीजन है बच्चों, जिन्होंने पढ़ रखा होगा उनको आएगा, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है तो फिर थोड़ा दिक्कत आएगा उनको। ओके, आप इसी अभिक्रिया को कॉपर चूर्ण की उपस्थिति में करवाओ तो वो गोटरमान कहलाती है। ओके, हाँ जी, यही अभिक्रिया अगर आप HCl के साथ करवा रहे हैं और HBr के साथ करवा रहे हैं, परंतु कॉपर हेलाइड लेने के बजाय कॉपर चूर्ण ले रहे हो, ओके जी, तो यह अभिक्रिया कहलाती है आपकी सैंडमेयर के बजाय गोटरमान। सेम उत्पाद, यहाँ पे Cl chlorobenzene बन गया, यहाँ ब्रोमोबेंजीन बन गया। ओके, सह उत्पाद के रूप में N2 plus HCl, यहां पर भी N2 plus H C L, इस अभिक्रिया को देन हम बोलते हैं गोटरमान अभिक्रिया, गोटरमान रिएक्शन। बहुत ही सरल है, बहुत ही सिंपल है यार। देखो जिन्होंने पढ़ा है वो अच्छे से पढ़ लो, क्योंकि देखो ध्यान से यार ये वन शॉट आपके डेली के डेली तो चलेंगे नहीं, क्योंकि मंडे से फिर अपन अलग स्ट्रेटजी से पढ़ेंगे, क्योंकि फिर एक एक घंटे की क्लास होएगी, डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लासेस होएगी। ओके, तो फिर अपन क्वेश्चंस लगाएंगे, तो पढ़ के आओ फिर क्वेश्चन लगाओ। तो जब तक ये चल रहा है तब तक पढ़ लो। ओके जी, फिर क्योंकि फिर अपन मंडे से ना अपन अलग स्ट्रेटजी से पढ़ेंगे। मंडे मंडे से अपन क्या करेंगे, थोड़ी थ्योरी थोड़े क्वेश्चन, थोड़ी थ्योरी थोड़े क्वेश्चन, तो पूरा वन शॉट पॉसिबल नहीं हो पाएगा। ओके, मंडे से अपन क्या करेंगे, थोड़ी थ्योरी थोड़ी ऐसे ऐसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी अभी जब तक ये चल रहा है बेटा इनको पढ़ लो, क्योंकि वन शॉट के लिए फिर पूरा टाइम चाहिए, वो तो अपन दे नहीं पाएंगे। ओके, तो आपको जितना ये हो पा रहा है ना उनको ढंग से पढ़ लो, तुम्हारा फायदा हो जाएगा, ठीक है। वरना फिर अगली बार मैं क्या लेकर आऊंगा कि एल्कोहल पर आधारित क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ऐसे करेंगे फिर अपन। तो अभी थ्योरी पढ़ लो, फिर जब क्वेश्चन करने की बारी आए तो बढ़िया से कर लेना। ओके, इस वजह से। और अगर यही अभिक्रिया बेटा के आई के साथ करवाई जाती है, पोटेशियम आयोडाइड, बेटा चैप्टर वेप्टर अब लास्ट ही है, ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन क्वेश्चन करेंगे अपन। सर Syllabus पूरा करवा दोगे क्या? बेटा नहीं हो पाएगा यूट्यूब पे, ठीक है, अपन जितना पॉसिबल हो रहा है उतना कर रहे हैं। पोटेशियम आयोडाइड, अब potassium iodide K I, potassium iodide के बारे में अगर बात करें तो देखो पोटेशियम आयोडाइड में आई माइनस है, वो बेंजीन पर आ जाएगा, के सी एल बाहर और N2 बाहर, ये आयोडोबेंजीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? आयोडोबेंजीन बन जाएगा। ओके, ये आयोडोबेंजीन बन जाएगा। और अगर आपसे फ्लोरोबेंजीन बनाना हो इसके जरिए वो भी बना सकते हो। देखो कैसे बनाना है। फ्लोरोबेंजीन इधर बना देता हूं, इसकी अभिक्रिया करवाते हैं हम एच बी एफ फोर के साथ, एच बी एफ फोर, ठीक है, टेट्राफ्लोरोबोरिक अम्ल, इसको बोलते हैं बेटा टेट्राफ्लोरोबोरिक अम्ल, बोरिक अम्ल ये बोलते हैं। जैसे इसके साथ अभिक्रिया कराते हैं ना, यहां से H plus C L को लेकर के अलग हो जाता है एच सी एल के रूप में। बचा क्या, ये बी एफ फोर ऋणायन इस एन टू प्लस के साथ जुड़ जाता है, बी एफ फोर ऋणायन। जैसे इसको गर्म करते हैं तो यार यहां से ये एन टू सबसे पहले तो ये पहली फुर्सत में निकल जाती है, यहाँ पे एक फ्लोरीन आ जाता है, बचा बी एफ थ्री, ये अलग हो जाता है, ये बन जाता है आपका फ्लोरोबेंजीन।
फ्लोरोबेंजीन ऐसे बन जाता है। और इस अभिक्रिया को कहा जाता है बोल्ज शिमान अभिक्रिया, बोल्ज शिमान अभिक्रिया इससे बोला जाता है बोल्ज शिमान रिएक्शन। क्या बोलते हैं बच्चों? बोल्ज शिमान अभिक्रिया। हाँ या ना? क्लियर हो गया बच्चे? अभी आप कौन से बैच में पढ़ाते हैं? अभी बेटा जी मैं आरंभ में पढ़ाता हूँ, उड़ान में पढ़ाता हूँ, सब लगभग हर जेई और NEET वाले बैच में पढ़ाता हूँ कविता जी। ओके, तो यार आप आराम से बीडीसी की मदद से इनको बना सकते हो। अब बाकी चीजें आप खुद कर लो यार थोड़ा सा तो। ओके, ये यहां पर देख लिया अपन ने, बीडीसी के जरिए इसको बना सकते हैं। अब बचा है इसमें बेटा बेंजीन की अभिक्रियाएं, तो उनको एक बार लगे हाथ पढ़ लेते हैं। देखो क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रिया, यही बचा है इसमें क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रियाएं, क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रियाएं, क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रियाएं, क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रियाएं। तो अगर अपन बात करें क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रियाओं को देखें तो क्लोरोबेंजीन की रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है भाई? ये क्लोरोबेंजीन है, है ओके। पहली बात तो ये एल्किल हैलाइड से कम क्रियाशील है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पे अनुनाद होता है, ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया देता ही नहीं। सबसे पहले अगर अपन बात करें एनएसआर, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, अगर मैं प्रतिस्थापन अभिक्रिया के बारे में बात करूं, अरे वेरी गुड बेटा सोनम, हाँ देखा था मैंने। तो देखो ध्यान से, ये है आपका टोलुइन नहीं है बेटा, क्लोरोबेंजीन है ये, ये क्लोरोबेंजीन है। तो क्लोरोबेंजीन में क्या होता है, क्लोरीन के पास लोन पेयर होता है जो बेंजीन के साथ अनुनाद दर्शाता है। लोन पेयर होगा तो देगा, तो लोन पेयर होगा तो देगा तो अनुनाद दर्शाएगा, जिससे क्या होगा, यहां डबल बॉन्ड बन जाएगा, इस पे धनावेश, यहां ऋणावेश, फिर अनुनाद हो रहा है, अनुनाद करवा दो, यहां ऋणावेश, यहां डबल, यहां डबल, यहां डबल बॉन्ड, सीएल पर धनावेश, फिर क्या होगा, ये ऋणावेश कन्वर्ट होएगा पाई में, पाई गया ऋणावेश में, यहाँ आएगा नेगेटिव चार्ज, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ सीएल पर धनावेश, फिर क्या होगा, नेगेटिव कन्वर्ट गया पाई में, पाई गया यहां पर। तो यार ये हमने अनुनाद करवाया, क्या करवाया हमने, ये अनुनाद करवाया। तो अनुनाद में हमने क्या देखा यार, अनुनाद में हमने यह देखा पूरी बेंजीन में अनुनाद हुआ, बहुत अच्छी बात। इस कार्बन क्लोरीन बंध में अनुनाद हुआ, हाँ, उससे क्या हुआ, डबल बॉन्ड के लक्षण आ गए। इस कार्बन क्लोरीन में डबल बॉन्ड के लक्षण आ गए, इसने दिया इस पे धनावेश, ऑर्थो पे ऋणावेश, पेरा पे ऋणावेश, ऑर्थो पे ऋणावेश, हाँ या ना।
क्लियर हो गया? तो यार कहीं ना कहीं हम यहां पर अच्छे से इस चीज को समझ पा रहे हैं, अच्छे से इस चीज को समझ पा रहे हैं कि क्लोरोबेंजीन में कार्बन और क्लोरीन जो है ना, ये कार्बन और क्लोरीन इनके बीच में द्विबंध है, ये द्विबंध है, और द्विबंध होने की वजह से क्या होता है, मजबूत, एकल बंध दुर्बल होता है, डबल बॉन्ड ज्यादा स्ट्रांग होता है। यार एक लकड़ी को तोड़ना आसान है, दो लकड़ियों को तोड़ना मुश्किल है। तो डबल बॉन्ड ज्यादा मजबूत हुआ, डबल बॉन्ड ज्यादा मजबूत हुआ, इस वजह से अगर मैं बात करूं एनएसआर के प्रति क्लोरोबेंजीन ज्यादा क्रियाशील होएगी कि कोई एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड होगा ज्यादा क्रियाशील, क्योंकि वहां तो एकल बंदी है ना प्योर। ठीक है बच्चों, ओके जी। अब लास्ट का टॉपिक बचा हुआ जो आप खुद पढ़िएगा बेटा सेल्फ, ठीक है, क्लियर है? तो कर दे बेटा जिस क्लास को यहीं पर खत्म कर दे, कर दे इस क्लास को यहीं पे फिनिश कर दे, ठीक है, ओके सर, ओके जी, ओके ओके बच्चों, हाँ जी। तो उम्मीद है यार आप सभी को ये सारी बातें समझ में आई होगी। अब इसके बाद आप थोड़ा सेल्फ स्टडी करो, थोड़ा सा पढ़ो। एनएसआर अभिक्रिया, क्लोरोबेंजीन से फिनोल कैसे बनाते हैं, एनओएच के साथ क्रिया करवा के, लेकिन वो हाई टेम्परेचर पर होता है तब जाकर के करना पड़ता है। फिर लो टेम्परेचर पर करवाना है तो कैसे करोगे। फिर इसकी ईएसआर अभिक्रिया, ऑर्थोपेरा निर्देशी होता है ये, तो ऑर्थोपेरा पे ही हेलोजनीकरण, नाइट्रीकरण, सल्फोनीकरण, फ्रीडल क्राफ्ट एल्किलीकरण, फ्रीडल क्राफ्ट एसिलीकरण होता है। ओके, तो उम्मीद है आप सभी को ये सारी बातें समझ में आई बच्चों। अब क्लास को बढ़िया से आप लाइक करो यार, अच्छे से अपने दोस्तों को शेयर करो ताकि उनको भी फायदा मिल जाए लास्ट टाइम पर। ओके, नए बच्चे हो तो यार इसको सब्सक्राइब कर लो, आपके लिए चीजें आती रहेगी। और मंडे से मैंने आपको टाइम टेबल बता ही दिया है, मंडे से क्या होगा बेटा, हर दिन फिजिक्स, Chemistry, बायोलॉजी की क्लासेस चलेगी सोमवार से, मंडे से, ठीक है, 12 बजे बायोलॉजी, फिजिक्स, फिर Chemistry. ओके, तो बाय बाय बच्चों, बाय बाय। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, थैंक यू।